हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, जय CLC. Myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar. आज हम लोग DCM Test Series में पेपर 4 आउट ऑफ 48 डिस्कस करेंगे और इस पेपर में हम लोग रिलेटिव मोशन और टू डी मोशन, जिसमें प्रोजेक्टाइल मोशन है, उसके इंपॉर्टेंट 60 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और इन 60 क्वेश्चंस के माध्यम से पूरा टॉपिक आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो, पढ़ सकते हो। तो इसका पहला क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में है, a boat crosses a river from port A to port B which are just on the opposite side. The speed of the water is VW and that of boat is VW, VB relative to still water. Assume VB is equal to 2VW. What is the time taken by the boat if it has to cross the river directly on the AB line? ठीक है, हिंदी में देखें अपन इसमें तो एक कोई नाव है, वो बंदरगाह ए से बी तक नदी पार करती है जो कि ठीक विपरीत दिशा में स्थित है। जल की चाल VW है और स्थिर जल के सापेक्ष नाव की चाल VB है और आपको दे रखा है कि VB is equal to two V W. तो यदि नाव नदी को सीधे AB रेखा पर पार करती है तब इसके द्वारा लिया गया समय होगा। तो जैसा कि आप जानते हो, नदी के जो प्रश्न आते हैं उसमें या रिवर के जो प्रॉब्लम्स आती हैं वहां पे दो मेनली आपके कॉन्सेप्ट होते हैं। एक होता है फॉर टी मिनिमम, एक होता है क्रॉसिंग फॉर डी मिनिमम। एक है न्यूनतम समय में नदी को पार करना और एक होता है मेनली न्यूनतम पथ के अलोंग नदी को पार करना। इसके दो मेन कॉन्सेप्ट है और इन्हीं के आसपास ही मेनली आपके प्रश्न है वो आते रहते हैं। ठीक है, तो ये देखो क्वेश्चन किस तरह से था, इसका सिंपल डायग्राम समझें। जैसे कोई नदी इस तरफ फ्लो कर रही है जिसमें वेलोसिटी ऑफ वाटर आपको दे रखा है वी डब्ल्यू और नदी का ये पोर्ट ए यानी किनारा ए है, दूसरा किनारा आपका बी है और इसे ए से बी की तरफ सीधे क्रॉस करना है। हमको मालूम है तो ये केस कौन सा हो गया, ये हो गया for D minimum, D minimum न्यूनतम पथ के अलोंग नदी को पार नदी को पार करने का ये आपका कॉन्सेप्ट यहाँ फॉलो करना है। अब नदी के न्यूनतम पथ के अलोंग इसमें इसको पार करना है तो निश्चित रूप से आपको इस दिशा में इसका एफर्ट है वो करना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर ये वीबी स्पीड से इस दिशा में यानी इसके यहां से थीटा एंगल पर वीबी स्पीड से मोशन स्टार्ट करेगा तो उस कंडीशन में अगर अब इसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी ए से बी की तरफ रह जाती है तो ये ऐसा कर पाने में समर्थ हो जाएगा। तो ध्यान दें इसमें अगर मैं इस वीबी के कंपोनेंट करता हूं, वीबी के कंपोनेंट करता हूं तो आप देखिए ए बी के अलोंग जो कंपोनेंट है वो आपका बन जाएगा वीबी कॉस थीटा और जो दूसरा इसके अपोजिट यानी जो वाटर है इसके ठीक अपोजिट, वाटर करंट के ठीक अपोजिट जिसका कंपोनेंट बना वो है वीबी साइन थीटा। ठीक है, अब हम ये कह रहे हैं कि ए से बी तक इसको जाना है, ए बी के अलोंग इसको मूव करना है, तो इसके लिए ये जो कंपोनेंट है कौन सा, वी बी साइन थीटा, वो वी डब्ल्यू से बैलेंस होना जरूरी है, क्योंकि रिजल्टेंट वेलोसिटी ए बी के अलोंग तभी रह पाएगी। तो इसका आप यहां से ये बात कैच करेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं, देखो V B sine theta is equal to V W. हमको दे रखा है V V B is equal to two V W, तो इसकी वैल्यू हम पुट कर दें two V W sine theta is equal to V W. अब इससे पर निकालते हैं साइन थीटा की वैल्यू, तो आप देखें इसमें वी डब्ल्यू से वी डब्ल्यू यहाँ पे कैंसिल हो गया, तो साइन थीटा हो गया वन बाई टू, ओके। और साइन थीटा अगर वन बाई टू है तो थीटा हमारे पास आ चुका है थर्टी डिग्री। ये पहला काम है, ये पहले हमको ठीक से समझना था। अब उसके बाद कोई इश्यू नहीं है। अब अगर इसको ए से बी जाना है तो ए से बी तक जाने में कितना समय लगा, तो ए से बी तक इसका पाथ किस लेंथ का है, डी लेंथ का है। तो टाइम टेकन, यदि हम बात करें टाइम टेकन टी, तो हम डिस्टेंस अपॉन इसकी resultant velocity along A B upon use करेंगे। तो टी ए बी हमको जब फाइंड करना है तो डिस्टेंस भी आपको डी ए बी यूज करनी पड़ेगी और इसके अलोंग इसकी वेलोसिटी भी आपको वी ए बी के वैल्यू को पता करना पड़ेगा। डी ए बी हमारे पास कैपिटल डी है और वी बी बेटा कौन सा है, वो हमारे पास है V B cos theta, V B cos theta, cos theta में कोस थर्टी डिग्री और कोस थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू। इसको हम लिख दें यहाँ पे रूट थ्री बाई टू, तो टू चला जाएगा ऊपर, तो two capital D upon root three V B. इस तरह से आपका ये आंसर है वो आ जाएगा। तो देखें इसमें वी बी के रूप में आंसर है, वी डब्ल्यू के रूप में होगा तो हम वी बी के स्थान पे टू वी डब्ल्यू भी पुट कर सकते हैं और वहां भी हमारा आंसर है वो बन सकता है। तो देखें two D upon V B root three इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, एक boat, a boat move moves with a speed of 5 kilometer per hour relative to water in a river flowing with a speed of 3 kilometer per hour and having a width of 1 kilometer, the minimum time taken around a round trip is। ये आपका दूसरा केस आ गया। ये न्यूनतम समय में नदी को पार करने वाला केस है। एक नाव जल के सापेक्ष 5 किलोमीटर पर आवर की चाल से गति कर रही है और नदी के जल का वेग 3 किलोमीटर पर आवर है। किनारों के बीच की दूरी दे रखा हम लोगों को 1 किलोमीटर, तो एक पूरा चक्कर लगाने में लिया गया न्यूनतम समय ज्ञात करना है। ठीक है, तो अब देखिए इस क्वेश्चन में एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, उस पर आपको ध्यान देना है। और यहाँ एक बात कहना चाहूंगा आपको कि NEET में कॉन्सेप्ट अच्छे करने के साथ साथ हमको लैंग्वेज भी पढ़नी आनी चाहिए, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट शर्त है।
नहीं होता है कि एक्चुअली हम लोग यहाँ से क्वेश्चन पढ़ना शुरू करते हैं, यहाँ तक आते हैं, जब लास्ट में पहुंचते हैं तो वहां पता लगता है कि हमको ज्ञात करना क्या है, हमें फाइंड करना क्या है, पर उसमें गिवन क्या है वो भूल जाते हैं। इसलिए प्रश्न को बहुत ठीक से पढ़ते पढ़ते उसका डायग्राम में भी आपको बनाना आना चाहिए, बिल्कुल साथ साथ आपको आना चाहिए, तभी हम क्वेश्चंस को ठीक कर पाएंगे और कम टाइम में कर पाएंगे। तो कॉन्सेप्ट अच्छे करेंगे। दूसरी बात, आप हमेशा इसमें जो भी चीजें आपको दे रखी हैं उनको साथ साथ डायग्राम में उतारते जाएंगे और उससे आपका प्रश्न है वो ठीक ठीक आपको समझ में आ जाएगा और फिर क्या गिवन है, क्या आपको फाइंड करना, उसको प्रॉपर वे से आप यूज कर पाएंगे। यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट यह है कि एक पूरा चक्कर लगाने में लिया गया न्यूनतम समय कितना होगा। तो पूरा चक्कर का मतलब जहां से स्टार्ट हुआ था वापिस वहीं आना है, जहां से स्टार्ट हुआ था वापिस वहीं आना है। तो जहां से स्टार्ट हुआ था वहीं से वापिस वहीं वापस आना है। तो उसके लिए देखो उसको कैसे मोशन स्टार्ट करनी पड़ेगी, कैसे मूव करेगा। तो देखें, जैसे मान लो ये कोई एक रिवर है और एक मैन या कोई स्विमर इस पॉइंट पे है और उसको एक राउंड ट्रिप करनी है। राउंड ट्रिप तभी तो होगा ना भाई जब ये मान लो एक पॉइंट इसको मैं ए मान लेता हूं और इसके ठीक सामने पॉइंट बी है और वापस उसको ए से बी जाकर के फिर वापस उसको बी से ए पे आना है। तो राउंड ट्रिप में इसको यहां से यहां जाना है, उसके बाद वापस इसको यहां आना है। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, ये तो क्वेश्चन तो लैंग्वेज के रूप में आपको लग रहा है कि टी आपका मिनिमम है, परंतु इसकी मूल जो रूट है उसमें आप जाएंगे तो आप क्या देख पा रहे हैं, यहाँ पे डी मिनिमम यानी न्यूनतम पथ के अलोंग नदी को पार करने का कॉन्सेप्ट आपको यूज करना पड़ेगा। अब कोई इशू है नहीं, आपको मालूम है यहाँ जो रिवर है वो फ्लो हो रही है थ्री किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और जो रिवर आपको दे रखा है इसका विड्थ दे रखा है हम लोगों को वन किलोमीटर। सेकंड थिंग आपको ये दे रखा है कि जो मैन है या जो आपका स्विमर है वो वाटर के रेस्पेक्ट में five kilometre five kilometre per hour की स्पीड से मूव कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में देखो यहां पर यदि हम बनाते हैं ये ट्रायंगल, तो उस ट्रायंगल में अगर हम इसमें यूज करते हैं सिंपल पाइथागोरस थ्योरम भी पर यूज करेंगे तो हमारे पास ये वेलोसिटी है फाइव किलोमीटर पर आवर, ये हमारे पास है कितने थ्री किलोमीटर पर आवर। तो ऐसी स्थिति में ए बी के अलोंग जो इसका वेलोसिटी बनेगा, रिजल्टेंट वेलोसिटी बनेगा अलोंग ए बी, तो उसको अपन देखेंगे तो हमारे पास यहाँ सिंपल सा है पाइथागोरस थ्योरम से अगर ये फाइव है ये थ्री है तो डेफिनेटली है इसका वैल्यू कितना है आपका, ये हो गया फोर किलोमीटर पर आवर। तो अगर इसके अलोंग इसकी वेलोसिटी आपकी फोर किलोमीटर पर आवर है तो अब इसको पार करने में, इसको क्रॉस करने में कितना समय लगना है, और वो भी कौन सा राउंड ट्रिप के लिए, तो टोटल मैं यहाँ लिख दूं T total, T total for a round trip वो है कितना two into T A B.
ठीक है जी, two into T A B. तो टी ए बी हमारे पास कितना है, आपको सिंपल टाइम निकालना, distance upon resultant velocity. Distance हमारे पास है वन किलोमीटर और वेलोसिटी हमारे पास है four kilometre per hour. Kilometre से किलोमीटर कैंसिल, आवर आपका चला गया ऊपर वन बाई टू, तो वन बाई टू आवर, इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि थर्टी मिनट ये इसका वो समय है जो इसके राउंड ट्रिप के लिए रिक्वायर्ड है। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर अपन देखेंगे तो आपका आंसर जो है वो आ जाएगा thirty minute, thirty minute. Okay, fourth इसका राइट आंसर आप कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल लॉजिकल क्वेश्चन आपका था। अब बढ़ते हैं आगे, देखिए क्वेश्चन है, two trains are moving with equal speed in opposite direction along two parallel railway tracks. If the wind is blowing with speed u along the track so that the relative velocities of the train with respect to the wind are in the ratio one ratio three, then the speed of each train must be. Question बहुत प्यारा है ये। यहाँ पूरा रिलेटिव का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको आपको काम में लेना पड़ेगा और फिर दो इक्वेशन बनेगी छोटी मोटी, उससे अपन इस, इसका, इसका आंसर है वो फाइंड कर पाएंगे। तो अगेन देखो हिंदी में देखें इसको अपन, दो रेलगाड़ियां समान चाल से दो भिन्न समांतर पथों पे विपरीत दिशाओं में गतिमान है। यदि वायु यू चाल से पथ के अलोंग प्रवाहित हो रही है जिससे वायु के सापेक्ष रेलगाड़ियों के आपेक्षिक वेगों का अनुपात एक अनुपात तीन हो, तो प्रत्येक तो प्रत्येक ट्रेन की चाल, प्रत्येक की चाल होगी, मतलब प्रत्येक ट्रेन की चाल कितनी वो अपने को फाइंड करनी है। तो देखो बेसिक अब यहाँ पर पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि जो रिलेटिव वेलोसिटी पर निकालते हैं उसमें जैसे देखो मान लीजिए यहाँ पे ये कोई ए वस्तु है, एक, एक ऑब्जेक्ट ए है, दूसरी मान लो ये ऑब्जेक्ट बी है, ठीक है। तो इसको अपन देखते हैं, तो इसका जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देखें उसके बाद हम क्वेश्चन इसको सॉल्व करेंगे। देखो तो हम लोग जानते हैं जैसे मेनली आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट की बात अपन करते हैं तो वहां रिलेटिव वेलोसिटीज के अंदर चार केस अपने इंपॉर्टेंट है, उसके बाद तो जो काम चलता रहता है उसको अपन बाद में पढ़ते रहते हैं। पहला केस ये है कि दो मान लो कोई पॉइंट पास है, कोई दो ऑब्जेक्ट है ए और बी, मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट ए है, इसको मैं बी कह रहा हूं, और दोनों क्या कर रहे हैं समान दिशा में सेम डायरेक्शन मूव कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में जो इन दोनों की रिलेटिव स्पीड हम कहते हैं, ध्यान दें रिलेटिव स्पीड का मतलब हो गया रिलेटिव वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, वो हम लोग जब फाइंड करते हैं वो हमेशा आता है इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल आता है, है ना। यानी V A more minus less V B है, जो वेलोसिटी बड़ी होती है हमेशा उसमें से हम छोटे वाले को माइनस कर देते हैं और उससे हमारे पास इन दोनों की जो रिलेटिव वेलोसिटी है उसका मैग्नीट्यूड है वो मिल जाता है। अगर वही दो पार्टिकल, दो ऑब्जेक्ट अगर परस्पर विपरीत दिशा में गति कर रहे होते हैं, उस स्थिति में केस सेकंड में यूज कर रहा हूं, और वहां अपन निकालते हैं इन दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, जिसको अपन कहते हैं रिलेटिव स्पीड, यानी सापेक्ष वेग का जो परिमाण है जिसको हम कहते हैं सापेक्ष चाल, वो हमारे पास बन जाती है दोनों की जो स्पीड है उनका जोड़ हम कर देंगे, उसका हम सम कर देंगे, दोनों का भी ए प्लस बी हो जाएगा। अगर वो तीसरा केस अपन यूज करें, इसमें दोनों समान समान स्पीड से, दोनों सेम स्पीड से मान लो समान दिशा में गति कर रही हो, उस स्थिति में इन वस्तुओं के हम निकालेंगे रिलेटिव स्पीड, है ना, तो वो हमारे पास कितना आ जाएगा, जीरो, क्योंकि समान दिशा में गति कर रहे हैं तो उसमें अपन डिफरेंस करेंगे और डिफरेंस जब बराबर स्पीड है तो कितना इसका आंसर आपका जीरो बन जाएगा। परंतु उसी केस को अपन यहाँ यूज करते हैं, दोनों अपोजिट मूव कर रहे हैं, तो उस स्थिति में इसकी रिलेटिव वेलोसिटी का जो हम निकालेंगे मैग्नीट्यूड, वो आपके पास कितना दोनों का जस्ट डबल आ जाएगा, ठीक डबल आपका टू भी आ जाएगा। ये तो केस हुआ ना। अब ध्यान दो कि रिलेटिव जो स्पीड है वो ज्यादा कब आएगी, कब आएगी, जब दो ऑब्जेक्ट आपके अपोजिट मूव कर रहे हैं, और कम से कम कब आएगा, जब वो ठीक समान दिशा में सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हो। अब इसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे काम में लेते हुए अपना प्रश्न है वो सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन हमारे पास था कि जैसे क्वेश्चन को मैं यहाँ पढ़ चुका हूं, मैं आपको सिर्फ एक्सप्लेन करता हूं। देखो कि जैसे ये दो ट्रैक हैं, एक ट्रैक ये वाला है, एक ट्रैक ये है, और इस ट्रैक पर दो ट्रेन मूव कर रही है, एक ट्रेन ए मूव कर रही है मान लो इस तरफ, एक ट्रेन मूव कर रही है बी इस तरफ, ठीक है। दोनों की स्पीड बराबर है, इसकी स्पीड मैंने वी मान ली, इसकी स्पीड मैंने वी मान ली, और प्रश्न ये कह रहा है कि एयर इसमें मूव कर रही है, एयर फ्लो कर रही है, और किस तरफ कैसे फ्लो कर रही है वो हमको जानना पड़ेगा। और उसके लिए देखो आपको दे रखा है कि इनकी जो रिलेटिव वेलोसिटी है, जो ट्रेन है उनकी रिलेटिव वेलोसिटी है किसके, एयर के रेस्पेक्ट में, वो वन रेशियो थ्री है, वन रेशियो थ्री है। अब देखो यहां पता करना पड़ेगा कि वन जो रेशियो है वो कब आएगा और थ्री कब आएगा। हमने अभी सीखा कि इस वाले केस में रिलेटिव स्पीड है वो कम है, यहाँ कैसी है, ज्यादा है, तो इसका मतलब ये वाला केस दूसरे केस में यानी अपोजिट के लिए काम आएगा, और ये वाला केस कब आएगा, जब दोनों समान दिशा में गति कर रहे हैं। तो समान दिशा में जैसे अब यू इसकी है पॉइंट की स्पीड इस तरफ और ये ट्रेन की है इस तरफ, दोनों समान दिशा में है, तो इन दोनों का अपन निकालेंगे रिलेटिव वेलोसिटी, वो कितना आएगा, वी ए माइनस यू आ जाएगा। और दूसरे वाले केस में जब ट्रेन बी इस तरफ मूव कर रही है और हवा इसके ठीक अपोजिट फ्लो कर रही है, उस स्थिति में दोनों का हमको सम करना पड़ेगा। तो देखो अब यहां से अपन इस बात को उठाते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि v माइनस का u अपॉन कितना v प्लस u, डायरेक्ट कर रहा हूं इसको, ये पहले केस में इस ट्रेन का इसके एयर के रेस्पेक्ट में, और ये दूसरे केस का आपका रिलेटिव वेलोसिटी आ गया, और ये है कितना देखो वन बाई थ्री, ये हमको दे रखा है। अब हमको फाइंड करना है v, तो अगर मैं इसको सम डिफरेंस मेथड से करता हूं v अपॉन यू, तो आप देखें यहाँ v में से मैं u डिफरेंस कर रहा हूं तो डेफिनेट v बड़ा है, तो बड़ा है उसकी तरफ प्लस कर दो, जो छोटा है उसको माइनस कर दीजिएगा। अब इन दोनों में कौन सा नंबर बड़ा है, थ्री बड़ा है, तो मोर वैल्यू आप यहाँ ऐड कर दीजिए, ओके, और सम डिफरेंस के अनुसार आप यहाँ प्लस माइनस कर दीजिएगा, तो आप देखिएगा थ्री प्लस वन कितना फोर, थ्री माइनस वन कितना टू, टू, तो इसका आंसर आपका टू बाई वन, यानी v is equal to two U, ये इसका प्रॉपर आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, ज्यादा इसमें कोई कहानी नहीं है, बेसिक आंसर आपको काम में लेना होता है, तो आराम से इस क्वेश्चन को आप ठीक से समझ पाएंगे। ठीक है भाई, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। देखो हाँ, इसका आंसर अपन देख लें, इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकंड टू यू।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a train is moving towards east and a car is along north, both with same speed, दोनों समान स्पीड से मूव कर रहे हैं। The observed direction of train to the passenger in the car is, यानी कार के रेस्पेक्ट में यहाँ पे ट्रेन किस तरफ मोशन करते हुए आपको नजर आती है वो हमको यहाँ पर पढ़ना है। तो देखें, और जब भी कहीं डायरेक्शन की बात आती है नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, तो पहले से आप इस माइंड आपका पहले से प्रिपेयर होना चाहिए। ये नॉर्थ है, ये आपका साउथ है, ईस्ट और ये वेस्ट है, ये प्लस आई केप है, माइनस आई केप है, प्लस जे केप और माइनस जे केप है। क्वेश्चन कह रहा है कि रेलगाड़ी पूर्व की तरफ गति कर रही है, मान लो कोई ट्रेन है, इसकी स्पीड है वीटी, पर किस तरफ है, पूर्व की तरफ, पर यह भी शर्त है दोनों समान स्पीड से गति कर रही हैं, तो अपन इसको लिखिए वेक्टर फॉर्म में वीटी, तो बेटा जी वी कर दो इसको आई केप, ओके। सेकंड जो कार है मूव कर रही है नॉर्थ की तरफ, तो इस वीसी को अपन एज्यूम करें तो वी हमारे पास हो जाएगा जे केप। पर यहाँ मेन इंपॉर्टेंट जो इश्यू यहाँ पर है कि फाइंड करना क्या है, कौन किसको ऑब्जर्व कर रहा है। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा कार में बैठे यात्री को रेलगाड़ी किस दिशा में गति करते हुए दिख रही है, तो देख कौन रहा है, उसी के रेस्पेक्ट में है। देख रहे हैं यहाँ पे कार में बैठा यात्री, तो हम इसको ऐसे करेंगे कि V train with respect to car, इसका मतलब हम लिखें V T minus V C, okay. तो देखिएगा वी टी, वी टी हमारे पास कितना देखा, V I cap minus V J cap. अब ये कौन सी क्वाड्रेंट में है देख लीजिए भाई, कौन सी क्वाड्रेंट में, आई तो आपका प्लस का है, जे आपका है माइनस का, उसको अपन चेक करें तो ये आपका जो आई तो है प्लस और जे है आपका माइनस, इसका मतलब कौन सी क्वाड्रेंट में उसको ऑब्जर्व होता हुआ दिखेगा, वो है फोर्थ क्वाड्रेंट में। और यहाँ पे कौन सी डायरेक्शन है देखो, ईस्ट और साउथ, ईस्ट और साउथ, यानी जब भी आप वेक्टर फॉर्म में यहाँ देखते हो तो इसके इस रूप में आने के बाद यहाँ हमेशा हम लोग फाइंड करते हैं, एक तो इसका मैग्नीट्यूड क्या है, इसकी डायरेक्शन क्या है और ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है। तो मैग्नीट्यूड की अपन बात करते हैं तो v और v 90 डिग्री पे है तो रूट टू we आ जाएगा। कौन से क्वाड्रेंट में हम कहते हैं तो फोर्थ में आ गया। और डायरेक्शन आप इसमें यूज करनी हो तो अब देखो यहाँ पे अगर मैं यूज भी करता हूँ टेन थीटा, तो टेन थीटा अपन लोग लिखते हैं कोफिशिएंट ऑफ जे, तो माइनस का v अपॉन कितना प्लस का v, इसको अपन यूज करें माइनस का वन आ गया। ये माइनस वन यहाँ पे क्या शो कर रहा है कि अगर मैं इसकी डायरेक्शन को यहाँ शो करता हूँ फोर्थ क्वाड्रेंट में, हमारे पास इससे दो एंगल आते हैं, एक आपका एंगल आता है इस तरफ, यानी वो तो हुआ एंटी क्लॉकवाइज प्लस, और एक आप, आप इसमें यूज करते हैं इस तरफ, ये माइनस का, तो माइनस का 45 डिग्री, माइनस का 45 डिग्री यहाँ पे आपका एंगल बनेगा, जो ठीक किस तरफ है, ईस्ट और साउथ के ठीक मिड पे इसकी डायरेक्शन बन जाएगी। और ऐसे में इसका जो आंसर आपका है बेटे वो ईस्ट साउथ यानी दक्षिण पूर्व दिशा में ये आपको चलता हुआ दिखाई देगा। किसको, कार में बैठे पैसेंजर को। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर आपका है थर्ड हो जाना चाहिए। ओके, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दो कारें समान दिशा में समान चाल 30 किलोमीटर पर आवर चल रही हैं और उनके बीच की दूरी 5 किलोमीटर है, तो विपरीत दिशा में चल रही उस कार की चाल क्या होगी जो इन दो कारों को 6 मिनट के समय अंतराल पर मिलती है। इंग्लिश में देखें आप, इसमें two cars are moving in the same direction with the same speed 30 kilometre per hour. दो कार हैं वो समान दिशा में चल रही हैं। मान लो पहली कार हम देखें यहाँ पर, ये कोई फर्स्ट कार है और इसकी स्पीड हमको दे रखी है 30 किलोमीटर पर आवर। ये लो साहब, इसकी स्पीड है 30 किलोमीटर पर आवर। सेकंड वो भी इस तरफ मूव कर रही है, परंतु इसमें इसको अपन अगर ए मान लें, दूसरी को अपन बी मान लें, ये इसका फर्स्ट ट्रैक हो गया, ये मान लो सेकंड ट्रैक ट्रैक है, और ये सेकंड जो आपकी कार है इसको अपन बी भी मान लें, इसकी स्पीड बेटा कितनी, वो भी आपकी 30 किलोमीटर पर आवर ही है। अब मेन क्वेश्चन आपका ये है, they are separated by a distance of 5 kilometre. इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है वो देखो आपको दे रखा है d is equal to 5 kilometre, ये हमको दे रखा है। The speed of a car moving in the opposite direction if it meets these two cars at an interval of 6 minutes will be, यानी एक कोई दूसरी कार है, तीसरी कार है, ये फर्स्ट है, सेकंड हो गई, एक तीसरी कार है वो इन दोनों के ठीक विपरीत मूव कर रही है। यानी अगर मैं इसको देखूं यहां पर तो देखो जो अगली कार है हमारे पास, ये कार इन दोनों के ठीक अपोजिट मूव कर रही है। तो अब ये कह रहा है कि ये दोनों को क्रॉस करने में कितना समय लेगी। पहली बात तो ये दोनों की स्पीड सेम है 30 और 30, इसका मतलब इन दोनों के बीच की रिलेटिव डिस्टेंस समय के साथ फिक्स रहेगी और उसका मान कितना 5 किलोमीटर ही रहेगा। परंतु जब ये इसको क्रॉस करेगी तो इस फर्स्ट को क्रॉस करने के बाद सेकंड को क्रॉस करने में कितना टाइम लगना है। तो अब देखें, अब आप क्या करेंगे, ए के रेस्पेक्ट में इसका स्पीड मान लें, तो अगर इसकी स्पीड को मैं वी मा, यू मान लेता हूं, ठीक है, दोनों किस तरफ मूव कर रहे हैं, अपोजिट मूव कर रहे हैं। जब दोनों अपोजिट मूव कर रहे हैं तो इसकी रिलेटिव वेलोसिटी का जो स्पीड का जो मैग्नीट्यूड आएगा वो हमने अभी पीछे बात करी थी, दोनों के अपोजिट होने पे कितना आएगा, दोनों का सम हो जाएगा 30 प्लस यू हो जाएगा। अब यहाँ पे टाइम आपको यूज करना है, टाइम आपको निकालना है, वो कितना 6 मिनट है। तो देखो क्वेश्चन को अपन यहाँ देखें तो समय हम जो यहाँ फाइंड करेंगे, यहाँ से इसको क्रॉस करने का समय जो टी आपका है वो 6 मिनट दे रखा है, डायरेक्ट इसको लिखूं तो 6 मिनट का मतलब छह अपॉन साठ, सिक्स अपॉन सिक्सटी, ये आपका हो गया आवर में। ओके, डिस्टेंस हमारे पास कितनी थी 5 किलोमीटर, तो 5 किलोमीटर अपॉन, वैसे किलोमीटर को अपन यहाँ यूज करें नहीं, ये किलोमीटर में हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। और स्पीड हमारे पास की 30 प्लस you, 30 plus you, ये लो भाई। टाइम का फॉर्मूला हमारे पास टी हमको दे रखा है 6 मिनट, बदले इसको अपन ने किसमें, आवर में। अब हमारे पास ये है डिस्टेंस कितनी 5 किलोमीटर में, और जो हमारे पास वेलोसिटी है ये पूरी की पूरी किलोमीटर पर आवर में, तो किलोमीटर से किलोमीटर आपका कैंसिल हो गया, तो अब सारा खेल आपका आवर में चलेगा, टाइम हम हमारे पास है वो आवर में आएगा, ठीक है। अब इसको अपन करते हैं सॉल्व, तो ध्यान दें यदि इसको यहां से कर दें कट तो ये हो गया आपका 10, करें क्रॉस मल्टीप्लाई तो 30 plus U is equal to Thirty plus U is equal to हो गया फाइव इंटू टेन यानी फिफ्टी, और इससे हम देखें तो u हमारे पास कितना आ जाएगा ट्वेंटी, फिफ्टी माइनस का thirty, it means twenty kilometre, twenty metre पर, सॉरी सॉरी आगे हम पहुंच गए, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो कोई बेसिक यहाँ बड़ा कोई विशेष नहीं है, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट आपके NEET में आते हैं और ये सिंपल ही हमको बचाते हैं। ठीक है भाई, बढ़ते हैं आगे। देखो अगला प्रश्न देखते हैं, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Let R1 this, R2 this represent the positions of particle 1 and 2 respectively as function of time. तो टाइम के फंक्शन में आपको दे रखे एक और दो जो पार्टिकल है उनके पोजीशन वेक्टर, और आपको इसमें पूछा हमसे क्या है, in t second the relative speed of the two particles at the instant t equal to 1 second. आपको t equal to 1 second पर इनकी रिलेटिव वेलोसिटी है उसको, और उसका भी क्या पूछा है, ध्यान दो। देखो रिलेटिव स्पीड का मतलब हो गया कि जो रिलेटिव वेलोसिटी आएगा उसका हमको निकालना है मैग्नीट्यूड। ओके, इसलिए मैग्नीट्यूड के रूप में आपका आंसर आएगा। यहां पर भी ये दे रखा अपने को आर वन आर टू और एक और दो की पोजीशन वेक्टर दे रखी है और ये आपको सब गिवन है। तो पूछा कि तब क्षण t equal to one second पर दो वस्तुओं की आपेक्षिक चाल ज्ञात कीजिए। तो हमको दे रखा r, तो पोजीशन वेक्टर से स्पीड कैसे आती है, वेलोसिटी कब आती है, हम निकालते हैं उसका टाइम के रेस्पेक्ट में करते हैं डिफरेंशिएशन। तो एक तरह से v1 कितना आएगा, वो आपका आएगा d r one by d t, और v2 हम निकालेंगे वो आपका d r two by d t हो गया। तो इसको अपन डायरेक्ट करें तो ज्यादा ठीक रहेगा। जैसे ध्यान दें आपको यहाँ निकालना है, जैसे अब देखो आप चाल पूछे तो किसी का भी वन का टू के रेस्पेक्ट में निकालें चाहे टू का वन के रेस्पेक्ट में निकालें, या आपेक्षिक चाल जो है, जो एक तरह से रिलेटिव जो आपकी वेलोसिटी है उसका मैग्नीट्यूड तो बनेगा ना। तो इसलिए आप फ्री हैं इस बात के लिए कि वन का टू के रेस्पेक्ट निकालें चाहे टू का वन के रेस्पेक्ट में, दो आपकी मर्जी वैसे निकाल लें। तो मैं यहाँ पे इसको यूज करता हूँ वी टू वन, ठीक है भाई। तो क्या लिखता हूँ देखो we to minus का we one directly. अब we to है क्या, वो है देखो d r two by d t. यदि हम इसका करते हैं टाइम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, तो हमारे पास we to कितना देखो आएगा, फोर टी स्क्वायर का हो गया एट टी आई के और प्लस थ्री टी का हो गया ओनली थ्री, ये तो है बेटा जी we to. अब हम निकालते हैं वी वन, थ्री टी का अगेन यहाँ पे देखो थ्री हो जाएगा आपका थ्री आई, बट ये है फोर टी स्क्वायर, ये होगा एट टी जे के। क्लियर। अब देखो क्वेश्चन में आपको क्या मेंशन कर रखा है कि t equal to one second पे हमसे पूछा है, तो t आप यहाँ पर वन प्लेस कर दीजिएगा। तो t को अगर मैं यहाँ वन प्लेस करता हूँ एट टी, तो यहाँ t को वन करते ही आपका एट ये इंटू वन एट हो जाएगा। तो eight i k plus three j k, three j k minus three i k plus eight t j k, यहाँ टी को आपको वन पुट करना होगा, तो इसको भी हम वन करेंगे तो आपका एट जे के आ जाएगा। तो ध्यान करें मोटी सी बात इसमें कितनी आई है कि eight i k plus three j k, और इस एट में से ध्यान दें, अब इस एट में थ्री को ऊपर माइनस करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ गई फाइव आई केप। फिर आप देखें नेक्स्ट वाले में तो प्लस थ्री जे केप, और उसमें से माइनस हम करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस आपका हो जाएगा एट जे केप। तो आप देख पा रहे हैं माइनस का हो गया फाइव जे केप, भी eight I cap plus three J cap minus का थ्री आई केप माइनस का एट जे केप बनेगा ना। अब उसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास फाइव आई केप माइनस का फाइव केप जे केप आ जाएगा। अब हमने अभी कुछ देर पहले कहा था कि ऐसे बने के बाद अब हमको इसका निकालना है मैग्नीट्यूड, वो ही एक तरह से सापेक्ष चाल है, उसका परिमाण है, वो हमको देगा। तो फाइव और फाइव ठीक नाइन्टी पे है, वैसे आई का फाइव है, जे का माइनस का फाइव है, तो अगर आपको इसमें यूज करना हो फाइव टू वन, जिसका आपको निकालना मैग्नीट्यूड, तो फाइव का स्क्वायर प्लस दूसरा है उसका भी स्क्वायर, और इसका हम कर दें रूट, फाइव का स्क्वायर हो गया आपका ट्वेंटी फाइव, ये भी कितना twenty five, twenty five plus twenty five fifty, two into fifty तो फाइव रूट टू। वैसे भी दो नाइन्टी पे है तो एक का रूट टू टाइम हो जाता है, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा देखो five root two, five root two metre per second, यानी इसका आंसर आपका हो जाता है थर्ड। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखो अगले में है कि 100 मीटर और 125 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां समांतर पटरियों के अनुदिश परस्पर विपरीत दिशा में गतिशील हैं। प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल 10 मीटर पर सेकंड है। यदि इनकी त्वरण क्रमशः 0.3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है तो एक दूसरे को पार करने में लगा समय ज्ञात कीजिए। यानी फिर देखें, two trains one of length this and another of this are moving in mutually opposite direction along parallel lines meet each other, each with speed 10 kilometer per 10 meter per second. If their acceleration are 0.3 meter per second square and 0.2 meter per second square respectively, then the time taken या time taken by then they take to pass each other will be. दोनों को एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ जो क्रॉसिंग ऑफ, जो क्रॉसिंग के जब भी क्वेश्चन आते हैं, मान लो हमारे पास ये दो ट्रेन है, ये ए ट्रेन है, बी ट्रेन है, दोनों कैसे मोशन कर रही है, अपोजिट मोशन कर रही है। तो जिस समय ठीक पास में आती हैं, ये कंडीशन मान लो ये इस तरफ मूव कर रही है, इस तरफ मूव कर रही है, तो जिस समय दोनों ठीक पास में है तो ये एक तरह से क्रॉसिंग स्टार्ट है। क्या क्रॉसिंग स्टार्ट है? जब क्रॉसिंग स्टार्ट है उसके बाद हम देखेंगे तो दोनों मान लो इस तरह से मोशन कर रही हैं और ये इसका क्रॉसिंग एंड हो गया। ये क्रॉसिंग स्टार्ट था, इसके बाद यहां से मोशन करते हुए अपन चलेंगे तो यहां तक पहुंच जाएंगे, तो ये हो गया आपका क्रॉसिंग एंड। ठीक है भाई। अब जब अपोजिट मोशन कर रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा, इनिशियली t इक्वल टू जीरो पे जब क्रॉसिंग स्टार्ट होती है, यदि उस क्रॉसिंग स्टार्ट के टाइम को अपन टी जीरो मान लें, उस समय दोनों जो ट्रेन है उनके ड्राइवर ठीक अपोजिट हैं, एक दूसरे के आमने सामने है, और जैसे ही ये इस तरह से आगे पीछे हो जाएंगी, इस तरह से क्रॉस कर जाएंगी, ये आपका, इसको हम कहते हैं क्रॉसिंग एंड, ये इसका क्रॉसिंग आपका खत्म हो चुका है। इस समय यहाँ दोनों ठीक अपोजिट इस तरह से आ जाएंगी। तो अब देखिए हम लोग कि अगर पहले इस तरह से थे और इसमें से यहाँ से यहाँ चल जाऊं, तो आप ये देखो, अगर मैं यहाँ दोनों के ड्राइवर को रिलेटिव मान लूं, ये दोनों के ड्राइवर यहाँ से यहाँ है, अब ये यहाँ से यहाँ पहुंच चुके, तो ड्राइवर के बीच की डिस्टेंस कितनी हो रही है दो ट्रेन को आपस में क्रॉस करने में। अगर इस ट्रेन की लेंथ मान लो मैं डी ए, इसकी मान लो डी बी, तो पहले दोनों के बीच की डिस्टेंस जीरो है, अब डिस्टेंस कितनी देखोगे D A plus D B. तो यहाँ टाइम जो है वो किसमें फाइंड करना है, डिस्टेंस कितनी क्रॉस करनी है, वो आपको ठीक समझनी पड़ी थी, वो आपकी D A plus D B हो जाएगी। ठीक है, अब उसके बाद आपको देखना है कि इसमें रिलेटिव वेलोसिटी कितनी है, रिलेटिव आपका एक्सेलरेशन कितना है। तो हमने पीछे बात करी थी कि समान दिशा में गति कर रही हो तो आप डिफरेंस करते हैं, अपोजिट मोशन कर रहे हो तो हम उसका सम करते हैं। तो ध्यान दो, 100 मीटर और 125 मीटर दो लंबी रेलगाड़ियां थी और प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल कितनी 10 मीटर पर सेकंड है, और मोशन कैसे कर रहे हैं, देखो विपरीत गति कर रहे हैं। तो अपोजिट मोशन करने पर इन दोनों की हम जैसे ए और बी मान लेते हैं, और ए और बी मानने के बाद देखो यदि मैं आपसे इतना पूछता हूं इसमें कि दोनों अगर अपोजिट मोशन कर रहे हैं तो उस स्थिति में यदि मैं लिखूं वी ए बी, यानी जो उनकी रिलेटिव वेलोसिटी है उसका मैग्नीट्यूड, तो कितना डबल हो गया, वी टेन था तो टेन और टेन का डबल करता हूं तो ये हो गया आपका ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। और दोनों की एक्सेलरेशन है, दोनों की एक्सेलरेशन भी है पॉइंट थ्री और पॉइंट टू, तो दोनों भी कैसे अपोजिट मोशन कर रहे हैं। तो जिस तरह से हम लोग वेलोसिटी का निकालते हैं प्रोसेस उसी तरह से होता है एक्सेलरेशन के लिए, वो भी आपका वेक्टर क्वांटिटी है। वहां पर भी दोनों समान दिशा में गति कर रहे हो तो डिफरेंस कर दो, अपोजिट मोशन कर रहे हो तो ऐड कर दो। तो आप देखिएगा ए जो है एक्सेलरेशन है ए का बी के रेस्पेक्ट में या बी का ए के रेस्पेक्ट में, उसका मैग्नीट्यूड जो है उसको अपन यहाँ लिख रहे हैं। तो पॉइंट थ्री प्लस पॉइंट टू कितना आपका point five metre per second square बन जाएगा। अब देखो उनके बीच की डिस्टेंस जो ट्रेवल करनी थी वो दोनों की जो लेंथ है उनका सम करना पड़ेगा। तो ट्रेवलिंग डिस्टेंस जो है वो डी ए बी मान लेता हूं उसको मैं, वो हमारे पास कितना हो जाएगा, देखो 100 प्लस 125 तो 225 मीटर ये हमको यहाँ पे क्रॉस करना होगा, है ना, 100 प्लस 125, ओके। अब इसको ये डिस्टेंस क्रॉस करने में कितना समय लगना है, तो टाइम हमको फाइंड करना है बस। अब ये इन सबसे बनने वाली कौन सी इक्वेशन अपन लगा देते हैं, सेकंड इक्वेशन। तो सेकंड इक्वेशन को अपन देखें तो वहां क्या होता है, d is equal to या s equal to U T plus half A T square. इसको डी मान लो, कोई इश्यू नहीं है, या चलो एस लिख देता हूं, S is equal to U T plus half A T square. Okay, अब S हमारे पास रिलेटिव के रूप में लिखता हूं ए बी, तो आप U B A B use करेंगे और ए बी कौन सा आपका ए बी यूज करेंगे, तो एस ए बी हमारे पास है 225 is equal to U T, तो यू हमारे पास ए बी कितना, देखो यू बी या वी ए बी ए बी आप इसको लिखें तो ये होगा twenty T plus half A B, A B हमारे पास है पॉइंट फाइव, ये लो five point five into T square. अब इसको हमको सॉल्व करना है, तो देखिए अगर मैं इसको यहां से पॉइंट फाइव है तो इसको वन अपॉन कर दूं टू, तो वन अपॉन फोर हो गया ना, वन अपॉन फोर हो गया। अगर इस पूरी इक्वेशन को हम लोग, इस पूरी इक्वेशन को अगर मैं यहां पर फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, तो फोर से मल्टीप्लाई करने पर ये फोर से कैंसिल हो गया, फोर से इसको अपन मल्टीप्लाई करें तो आपका एटी बन जाएगा और ये हो जाएगा कितना नाइन हंड्रेड, तो nine hundred is equal to हो गया eighty T plus T square, और इसको थोड़ा सा अरेंज कर दूं तो T square plus eighty T और minus nine hundred is equal to zero, ये बनेगा मोटे तौर पे। अब देखो इसको हमको सॉल्व करना है, तो यहाँ T square plus eighty T minus का नाइन हंड्रेड इक्वल टू जीरो है। अब हमको यहाँ पे टी निकालनी है, तो टी के हमारे पास दो वैल्यू आएंगे। तो सबसे पहले अब दो इसमें, यदि आप इसमें जो नंबर है यहाँ आप देखो वन है, इश्यू नहीं है, यहाँ पे एट्टी प्लस का या माइनस का नाइन हंड्रेड है। अब इसके अपन फैक्टर करेंगे, तो सबसे पहले आप देखो इसके फैक्टर अपन करेंगे तो उसका प्रोडक्ट कितना आपका माइनस का नाइन हंड्रेड आना चाहिए और उन दोनों का सम कितना प्लस एटी आना चाहिए। तो आप इसके केवल पहले ऐसे फ्रेगमेंट कर दो, इसके फैक्टर कर दो, तो फैक्टर हमारे पास कितने आएंगे, माइनस नाइन हंड्रेड उसका मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए। तो इसको अपन ऐसे कर दें नाइन्टी माइनस टेन, दोनों को सम करेंगे तो आपका प्लस का एटी हो रहा है, और दोनों का अपन करेंगे प्रोडक्ट तो हमारे पास कितना माइनस का नाइन हंड्रेड आएगा। तो बहुत बेसिकली ये होता है कि जैसे आप इसके करते हो फैक्टर, फैक्टर करने के बाद आप बस इसके सिंबल चेंज कर दिया करो, केवल इसके साइन हम चेंज कर दें तो ये आपका है प्लस से माइनस, तो माइनस का 90 और माइनस से प्लस का 10। तो आप देखिए हमारे पास टाइम के दो वैल्यू आ चुके हैं, एक टी नेगेटिव है, एक टी आपका पॉजिटिव है। तो यहाँ पे टी नेगेटिव एडजस्ट नहीं करेगा, तो ऐसी स्थिति में हमारा आंसर कितना हो जाएगा 10 सेकेंड। तो देखिए इसका आंसर कितना आ रहा है, वो है 10 सेकेंड। इसका राइट आंसर आपका सेकेंड हो जाएगा। ओके, बढ़े आगे, तो हम पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन 8 है, रेलगाड़ी की खिड़की से एक पत्थर छोड़ा जाता है। कोई रेलगाड़ी को ट्रेन है वो मूव कर रही है और उससे कोई स्टोन है वो थ्रो कर दिया। यदि रेलगाड़ी क्षतिज सीधी पटरियों पर जा रही है तो पत्थर का पथ जमीन पर टकराते समय कैसा मालूम होगा? तो देखें यहां पर सिंपल अगर पूरा इसको चेक करते हो तो कोई ट्रेन मान लो, ये ट्रेन है कोई, ट्रेन इस तरफ मूव कर रही है और यहां से कोई पत्थर है, मान लो कोई स्टोन है, एक स्टोन, स्टोन को थ्रो किया गया। यदि कोई स्टोन को अपन थ्रो करेंगे, छोड़ा, अब थ्रो करने में और छोड़ने में फर्क है। यहां कह रहा है पत्थर को छोड़ा जाता है, इसका मतलब जैसे ट्रेन मूव कर रही है तो देखो इनिशियली ये पत्थर जो है या स्टोन जो है वो ट्रेन के साथ कांटेक्ट में है, तो जो स्पीड ट्रेन की है जिस डायरेक्शन में है वही स्पीड किसकी है, पत्थर की या स्टोन की है, उसी डायरेक्शन में। मान लो ये राइटवर्ड मूव कर रही है, तो ऐसी स्थिति में इसकी अभी जो मान लो इसकी स्पीड अगर यू है तो इसकी भी स्पीड कितनी यू है, तो जिससे इसको अपन ड्रॉप करेंगे तो ड्रॉप करते समय इसको एक हॉरिजॉन्टल स्पीड मिलने वाली है कितनी, यू, और उसके बाद ये क्या बन गया, एक तरह से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल बन गया, क्षैतिज प्रक्षेपी बन गया। और ये जैसे ही फ्री होगा एयर के थ्रू तो फिर ये मोशन अंडर ग्रेविटी शो करते हुए आपको मालूम है इस पाथ को फॉलो करते हुए यहाँ से नीचे गिरेगा, और ये बात तो कौन सा पैराबोलिक पाथ होता है। पर यहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर हम इसमें यहाँ ये चेक करें कि उसमें साफ लिखा नहीं है कि पाथ किसके रेस्पेक्ट में है, पाथ किसके रेस्पेक्ट में है वो इसमें लिखा हुआ ही नहीं है। जब कुछ नहीं लिखा हो तो आपको मानना है अर्थ के रेस्पेक्ट में, या फिर लिखा होगा कि ट्रेन या जो रेलगाड़ी है उसमें जो बैठा व्यक्ति है उसके रेस्पेक्ट में अपन देखेंगे। तो जैसे हम मूव कर रहे हैं और हम ही किसी वस्तु को थ्रो, हम उसको ड्रॉप कर रहे हैं, तो हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने वस्तु को जस्ट ड्रॉप किया, हमने अपनी ओर से कोई एफर्ट दे करके स्टोन है उसको कोई स्पीड प्रोवाइड नहीं करी है। हम ट्रेन मूव कर रही है, पत्थर आपने छोड़ा तो जो स्पीड हमारी थी वो उसको मिल गई। तो इसका मतलब देखो क्या है, हमारी स्पीड उसके ठीक बराबर है, कौन सी हॉरिजॉन्टल स्पीड। तो जितनी डिस्टेंस कवर करेगी ट्रेन उतने समय में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस स्टोन भी उतना ही करेगा, तो दोनों साथ साथ आगे मूव करते हुए आपको नजर आएंगे। और मैथमेटिकली भी आप इसको शो करते हुए पूरा, तो ये आपको आंसर मिलेगा। तो बेसिक ध्यान देना कि अगर आपसे पूछे कि अर्थ के रेस्पेक्ट में तो पाथ इसका पैराबोलिक है, और पूछे जो रेलगाड़ी में जो बैठा व्यक्ति है जो थ्रो कर रहा है उसके रेस्पेक्ट में कैसा है, उसके लिए पाथ है स्ट्रेट लाइन, उसको ठीक नीचे गिरता हुआ दिखेगा। पर यहाँ कुछ लिखा नहीं है तो हम लोगों को यहाँ पर अर्थ के रेस्पेक्ट में आंसर देना है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा पैराबोलिक पाथ। ठीक है भाई, तो इसका आंसर अपन कर देंगे थर्ड। बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है, एक लड़का एक पत्थर को अधिकतम 20 मीटर की ऊंचाई तक फेंक सकता है। एक लड़का कोई है वो किसी स्टोन को मैक्सिमम 20 मीटर की हाइट तक फेंक सकता है, मैक्सिमम हाइट है ये। लड़का उसी पत्थर को जिस अधिकतम क्षैतिज दूरी तक फेंक सकेगा वह है। तो अधिकतम ऊंचाई का जब केस आता है बिल्कुल सेपरेट है। यहाँ क्वेश्चन जो है वो मेनली दो तरह से आते हैं, दोनों को मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, वहीं से NEET आपको क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए इसमें काफी चीजें मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि यहाँ जो प्रश्न आते हैं इस तरह की लैंग्वेज में, वो दो तरह के प्रश्न आते हैं। एक प्रश्न जैसे लिखा है अभी, उसको अपन देखते हैं। A boy can throw a stone up to a maximum height of 20 metre. एक बॉय किसी स्टोन को मैक्सिमम हाइट 20 मीटर तक फेंक सकता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब उसको फ्रीडम है कि वो किस तरफ उसको मोशन करना चाह रहा है। तो मैक्सिमम हाइट के लिए अपन जानते हैं किसी ऑब्जेक्ट को अगर ऊपर की तरफ अपन थ्रो करेंगे तभी उसी केस में उसका एच मैक्सिमम आएगा, है ना, तभी तो आएगा ना एच मैक्सिमम। तो देखो इसमें जो अपने फॉर्मूले हैं उसकी अपन बात करें तो जैसे किसी ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल के लिए, धरातल से धरातल पर किसी प्रक्षेप के लिए हम लोग फॉर्मूले यूज करते हैं। तो जो हमारे पास टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला होता है, हमारे पास रेंज का फॉर्मूला होता है, जो मैक्सिमम हाइट है उसका फॉर्मूला होता है। अपन देखें तो टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता है, two u sine upon g अपन पढ़ते हैं, और आर हमारे पास u square sine two theta upon g होता ही है, और एच है u square sine square theta upon two g. देखो टी है two u sine theta upon g, यहाँ टू फर्स्ट टाइम देखो आप टू यहाँ पर है, ये बिल्कुल टी आर एच के रूप में इसको अपन याद करते हैं। आर हो गया u square sine two theta upon g, ये टू यहाँ से यहाँ पहुंच गया और फिर टी अब बचा कहाँ, नीचे जाना पड़ेगा, तो पहले टू यहाँ फिर टू यहाँ फिर आपका लास्ट में चला गया। ये हमारे पास बेसिक फॉर्मूले बन गए। अब देखो यहाँ पे आर और एच की पूरी कहानी आपको देखनी होती है कि आर कब है मैक्सिमम है और एच कब मैक्सिमम होता है। तो आप देखिएगा इसमें आर के मैक्सिमम होने के लिए sine two theta must be maximum, और कितना होता है मैक्सिमम होता है, तो साइन टू थीटा के मैक्सिमम वन होने के लिए आपको थीटा रखना पड़ेगा 45 डिग्री, है ना। तो रेंज मैक्सिमम कब होती है, जब थीटा आपका 45 डिग्री का हो। परंतु एच हम देखें तो वह u square sine square theta upon two g है। तो इस एच के अधिकतम होने के लिए हमारा एफर्ट या हम किसी बॉडी को किस तरफ से करने करेंगे, उसमें साइन थीटा आपका होना चाहिए एक मैक्सिमम, और उस केस में थीटा आपका होगा 90 डिग्री। तो ये रेंज के मैक्सिमम होने के लिए थीटा 45 डिग्री और एच के मैक्सिमम के लिए कितना होना चाहिए, 45 नहीं 90 डिग्री होना चाहिए। तो अब वो अपने एफर्ट से ठीक 90 डिग्री पे इस तरफ अगर उसको थ्रो करेगा, उस केस में एच इसकी है मैक्सिमम। तो देखो इस केस में अपन लगाते हैं ये फॉर्मूला, एच तो यू स्क्वायर साइन स्क्वायर आपका हो गया वन, तो u square upon two g. तो देखें इस पहले वाले केस में एच मैक्सिमम हमारे पास है u square upon two g, कोई इशू नहीं है। अब देखो अगले में इसी में क्या कर रहा है, और ये एस दे रखी है, the maximum horizontal distance that the boy can throw the same stone up to will be. Same stone को वही व्यक्ति कितनी अधिकतम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस तक फेंक सकता है, अगर वही व्यक्ति है तो उसका एफर्ट वही रहना है, इसलिए हम उसकी यू को उतना ही मानेंगे, कांस्टेंट मानेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो अब यहाँ आपको पूछा है कि अब वो अधिकतम कितना दूर फेंक सकता है, तो मैक्सिमम डिस्टेंस के थ्रो के लिए आपको यूज करना पड़ेगा projectile at 45 degree from horizontal, इसको हम यूज करेंगे, यू आपका उतना रखना पड़ेगा, वही व्यक्ति है इसलिए। तो अब इस केस में अपन निकालते हैं आर मैक्सिमम। तो देखो आर हम निकालेंगे, साइन स्क्वायर टू आपका हो जाएगा वन, तो यू स्क्वायर अपॉन जी। तो बेटे जी आर मैक्सिमम हमारे पास कितना यू स्क्वायर अपॉन जी है। अब देखो इस प्रश्न में यहां पर वो व्यक्ति एच मैक्सिमम के लिए एच अपन निकाल लिया, आर मैक्सिमम आपका अलग आ गया। तो अब देखें इससे अपन कंपेयर करेंगे तो यू स्क्वायर अपॉन जी को अगर मैं लिखता हूं आर मैक्सिमम, तो देखो ये बन गया आपका आर मैक्सिमम बाई टू। तो अगर ये डिस्टेंस 100 मीटर है, ये 50 मीटर है, ये 10 तो 5 मीटर है, ठीक आर की आधी है, ठीक आर की आधी है। पर इसमें अपन चेक करेंगे, देखो जिसमें अब ये पूछे कि जिस समय कोई प्रोजेक्टाइल मैक्सिमम रेंज के लिए है उस समय उसने कितनी मैक्सिमम हाइट अटेन करी है। ये बिल्कुल एक ही प्रोजेक्टाइल के लिए है, एक ही कंडीशन के लिए, एक ही सिचुएशन के लिए। तो ये तो अलग अलग सिचुएशन है और ये आपका एक ही सिचुएशन है। और इसमें ये पूछे ना कि जब कोई प्रोजेक्टाइल आर मैक्सिमम के लिए अपन थ्रो कर रहे हैं उस समय उसकी आर मैक्सिमम और उसकी रेंज है, सॉरी इसकी एच मैक्सिमम, उसका क्या रिलेशन होगा। तो एच मैक्सिमम पर निकालेंगे तो देखो एच मैक्सिमम पर निकाल दें तो ये तो आपका u square sine square theta upon two g. तो यहाँ पे एच मैक्सिमम के अंदर तो थीटा हम क्या यूज करने वाले हैं 45 डिग्री, और साइन 45 होता है वन अपॉन रूट टू, उसका अपन करेंगे स्क्वायर। तो यू स्क्वायर साइन थीटा का वैल्यू हमारे पास जो ये साइन स्क्वायर थीटा बेटा जी है, वहां अपन लिखिए वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर, वन अपॉन टू आ गया, टू टू से मल्टीप्लाई हुआ तो u square upon four g आ गया। देखो ये बन गया आपका u square upon four g. अब देखते हैं आर मैक्सिमम, जिसमें हमारे पास ये फॉर्मूला है, जिसमें ये होना चाहिए आपका मैक्सिमम वन, तो यू स्क्वायर अपॉन जी आ जाएगा। ये हो गया आपका यू स्क्वायर बाई जी। अब यू स्क्वायर अपॉन जी यहाँ पे आर मैक्सिमम को शो कर रहा है, यदि इस यू स्क्वायर अपॉन जी को आर से अपन रिप्लेस कर दें तो हमारे पास वैल्यू आ गई आर बाई फोर। तो दोनों केस देखो, इस वाले में आर का ठीक आधा है, यहाँ पे आर का कितना है वन फोर्थ। अगर ये डिस्टेंस 400 मीटर है, ये 100 मीटर है, समझे, ये 40 मीटर है, ये 10 है, ये 40 है, 20 है। तो ये बहुत अच्छे से आपको ध्यान करना पड़ेगा। हाइट हमेशा देखो रेंज से छोटी है, कब, इन दोनों केसेस में जब आप 45 डिग्री के किसी प्रोजेक्टाइल को थ्रो कर रहे हैं उस केस में, तो दोनों बड़े इंपॉर्टेंट है। यहाँ h और r का रेशियो कितना होगा, यहाँ h और r का रेशियो कितना होगा। तो h और जो r है इसका रेशियो अपन देखेंगे तो यहाँ h और r का रेशियो कितना है, ये आपका है देखो one ratio two, one ratio two, और इसमें अपन निकालेंगे h और r का रेशियो वो है बेटा जी वन रेशियो फोर, वन रेशियो पर। ये एक ही प्रोजेक्टाइल के लिए आता ना क्वेश्चन, तब आपको इसको यूज करना है, ठीक है भाई। तो ये अपन देख लेंगे। तो अब इसका आंसर क्या होना चाहिए, अब तो बिल्कुल बेसिकली यदि आपको इतना आता है तो अब मेरे हिसाब से पेन की भी जरूरत नहीं रहेगी। आपको पूछा था इसका आंसर आप प्रॉपर दे पाएंगे कि एक लड़का एक पत्थर को अधिकतम 20 मीटर की ऊंचाई तक फेंक सकता है, तो ये हाइट आपकी है वर्टिकली अपवर्ड वाली, वो 20 मीटर की है, तो उसी पत्थर को जिस मैक्सिमम डिस्टेंस तक फेंक सकता है वो डिस्टेंस कितनी आएगी, वो ठीक थी इसकी डबल, तो इसका आंसर आपका 40 मीटर आ जाएगा। ठीक है, ओके, बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है कि 80 मीटर हाइट से एक एरोप्लेन 150 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है और क्या करता है वो, किसी एक बम है उसको थ्रो कर रहा है, लक्ष्य से कितनी दूर गिरा रहा है, ड्रॉप कर रहा है बेटा, थ्रो नहीं कर रहा है, लक्ष्य से कितनी दूर बम को गिराया जाए जिससे लक्ष्य पर गिर सके। तो सिंपल सी बात, अगर किसी ऑब्जेक्ट को आप इस तरह से यू स्पीड से थ्रो करते हैं हॉरिजॉन्टली, तो वो क्या करता है, वो तो इस तरह से एक हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है उसको फॉलो करते हुए इस पॉइंट पे स्ट्राइक करता है। मान लो ए पॉइंट और उसके ठीक नीचे बी पॉइंट है, कोई एरोप्लेन यहां से गुजर रहा है, उसको ए से जस्ट ठीक नीचे किसी बिंदु बी पर कोई फूड पैकेट है, कोई बम है, उसको ड्रॉप करना है, गिराना है, तो अगर वो इसमें यहां रहते हुए इस पॉइंट पे गिराएगा तो उसका पॉइंट ऑफ ड्रॉप तो कौन सा ए के ठीक नीचे बी के लिए था, पर वो इस बी पॉइंट पे ना स्ट्राइक करते हुए आपको मालूम है इस पथ को फॉलो करते हुए यहाँ सी पॉइंट पे टकराएगा। इसका मतलब बी से सी की जो डिस्टेंस डी है इतना यहाँ पर आगे मूव करते हुए जाएगा, तो ठीक इस बी बिंदु पे गिराना है तो आप इसी पाथ को जस्ट इसके पीछे इसको कॉपी कर लेंगे एक तरह से। तो जब इस बिंदु से आप इसको थ्रो करेंगे या इसको ड्रॉप करेंगे तो निश्चित रूप से आप यहाँ इस बिंदु पे टारगेट कर पाएंगे, तो डिस्टेंस आपकी डी बन पाएगी। तो अब यहाँ कोई इश्यू नहीं है, जितनी डिस्टेंस इसको आगे कवर करनी थी उसके ठीक पहले आप इसको ड्रॉप करेंगे तो निश्चित रूप से बी पे आप इसको स्ट्राइक कर पाएंगे। अब बी पे स्ट्राइक करने के लिए आपको खेल देखना है, तो अब इसमें कुछ है नहीं, आपसे पूछा है कि कितना ये लक्ष्य पर गिर सके, तो कितनी दूरी से, तो आपको ये डिस्टेंस डी निकालनी है। तो डी का फॉर्मूला अपन जानते हैं कितना होता है, u इंटू टी होता है बेटा, u into T, T हमारे पास Only ड्रॉप वाला टाइम होता है two H by G, two H by G. तो देखें u हमारे पास कितना है, u हमारे पास है 150, देखो 150 into root of two into H, height कितनी है 80 मीटर, तो 80, g को अपन ले लें यहाँ पर बेटे जी 10, ये हो गया, उड़ा दो इसको, ये लो, तो 8 इंटू टू कितना हो गया बोलिए, ये 16, 16, इसका रूट कितना हुआ 4, और 150 इंटू चार हो गया 600। तो 600 मीटर डिस्टेंस पहले आप इससे 600 मीटर पहले वाले किसी पॉइंट पर इसको ड्रॉप करेंगे तो निश्चित रूप से आप अपने टारगेट पे इसको फाइट करा पाएंगे। तो इसका आंसर आपका बन जाएगा 600। बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन भी सेम इसी वे, वे में है। एक लड़ाकू विमान 500 मीटर पर सेकंड की चाल से एक क्षैतिज गति कर रहा है, इससे एक बम गिराया जाता है जो कि जमीन पर 10 सेकंड में टकराता है, तो वह कोण जिस पर बम जमीन से टकराता है वो होगा। अब इसमें एंगल आपसे पूछा है तो एंगल आपको निकालना है, तो आपको पहले इसके देखनी पड़ेगी स्पीड कितनी आई। तो देखें यहाँ जैसे ही इसको आप ड्रॉप करते हो इस पॉइंट से, तो यहाँ इसके पास ये पॉइंट ऑफ स्ट्राइक मान लीजिएगा, इसके पास जो स्पीड है इसको मैं यहाँ v मान लेता हूँ। इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, एक आपका है v x, एक बन गया आपका v y। तो vx तो अपन जानते हैं कांस्टेंट u बना रहता है, और vy हम जानते हैं कितना माइनस का gt होता है, नेगेटिव डायरेक्शन में है नीचे, वैसे अगर इसका मैग्नीट्यूड अपन लेंगे वो तो आपका कितना Only g इंटू टी बन जाता है। तो देखो vx हमारे पास कितना u, u तो बेटा कितना है 500, जो स्पीड एयरक्राफ्ट की थी वो उसको मिलने वाली है, वो तो है 500 मीटर पर सेकेंड। अभी कितना 10 सेकंड बाद वो टकरा रहा है, तो 10 सेकंड बाद उसकी स्पीड क्या बनेगी, माइनस का 10 इंटू टी, तो माइनस का 10 इंटू टी हमारे पास है कितना बेटा जी 10, तो इसको अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो वी वाई हमारे पास आ चुका है माइनस का 100, माइनस का 100। अब दिक्कत है देखो हमारे पास दो स्पीड आ चुकी हैं, इसको अपन सॉल्व करें तो जो इसकी नेट स्पीड हम यहाँ लिखते हैं v बराबर वो है कितना 500 आई के minus minus hundred metre per second J के। अब आपको एंगल पूछा है कि ये एंगल कितना है, तो ये एंगल कौन सा एक्स अक्ष के साथ बना एंगल है, तो आपको इसमें निकालना है टेन अल्फा, वो होता है कोएफिशिएंट ऑफ जे यानी माइनस का 100 अपॉन कितना प्लस का 100, माइनस का 100 अपॉन कितना प्लस का 500। तो ये हमारे पास आ चुका है बेटा जी माइनस का वन बाई फाइव, तो आपको निकालना है अल्फा, वो है tan inverse, tan inverse minus का वन बाई फाइव। तो देखिए इसका आंसर क्या बनेगा, आंसर देखें टेन इनवर्स, अब इसमें साइन दे रखा नहीं है तो हमारे पास चॉइस सिर्फ एक ही बचेगी, वो है टेन इनवर्स वन बाई फाइव। यहाँ टेन इनवर्स नहीं लिखा है, ये टेन इनवर्स वन बाई फाइव इसका आंसर आपका आ जाएगा। ओके, बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है देखो। तो ये क्वेश्चन देखें, समझें इसको। ये कोई कार्ट है एक, ये गाड़ी है कोई, और इसकी छत से अपन किसी एक ऑब्जेक्ट को, किसी स्टोन को थ्रो कर रहे हैं, और थ्रो इस तरह से कर रहे हैं कि जब ये कार्ट 80 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करती है तो 80 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करने के पश्चात ये स्टोन वापस उसी पॉइंट पे जहां से आपने इसको थ्रो करा था उसी पॉइंट पे पहुंच जाता है। तो निश्चित रूप से मान के चलेगा कि ऐसी स्थिति में कि इस कार्ट में जितना यहां से यहां जाने का समय लिया है उतना ही इसका टाइम ऑफ फ्लाइट है, उतना ही इसका टाइम ऑफ फ्लाइट है। तो यहां से यहां तक जाने में इसको कितना समय लगा वो अपन देखें तो हमारे पास कितना देखो है एट इसकी डिस्टेंस है और इसकी स्पीड कितनी रखी है अपने को 30 मीटर पर सेकंड। तो यहाँ देखो ट्रेन को यहाँ से यहाँ जाने में कितना समय लगा वो अपन ज्ञात कर सकते हैं, वो हमारे पास है डी एट्टी अपॉन कितना 30। पर जो ऑब्जेक्ट जिसको अपन ने थ्रो किया है, मान लो इसको मैं यहां से थीटा एंगल पे थ्रो कर रहा हूं, तो एक तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस इस जैसे इसको तो इनिशियली ये इसके कांटेक्ट में है, इनिशियली ये इसके कांटेक्ट में है, तो इसको फेंकने से पहले जब ये कांटेक्ट में था तब जो स्पीड कार्ट की है वो स्पीड किसकी है, किसकी है बेटा, वो प्रोजेक्टाइल की है। तो अब देखो अगर इसकी 30 मीटर पर सेकंड है तो इस बॉडी को जब आप इसको थ्रो करते हैं तो एक तो हम इसको एक वेलोसिटी वर्टिकली अपवर्ड प्रोवाइड कर रहे हैं और एक खुद ही इसको मिल रही है, वो कौन सी है, वो है इसकी यू जो है 30 मीटर पर सेकंड। तो देखो इसमें यदि इसको अपन we speed से ऊपर थ्रो करते हैं तो ये तो हमने इसको प्रोवाइड करी है और एक इसके कॉन्टेक्ट मात्रा से इसको मिल रही है वो है कितनी, 30 मीटर पर सेकंड। तो ध्यान दीजिएगा यहां पर मैं लिखता हूं प्रोजेक्टाइल की वेलोसिटी वीपी वो कितनी है, यू आई के जो कार से इसको मिलने वाली है, प्लस कितना वी जे के वी हम इसको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये तो इसका बन गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट you x, ये बन गया इसका कौन सा आपका यू वाई. तो यू वाई मैं यहाँ पे लिख रहा हूं बेटा जी वी, ओके. अब जो कार्ट की स्पीड है वो तो आपकी फिक्स है, वो उसको अपन क्या मान रखा है, मैं इसको ले रहा हूं यू, तो यू आई के है, दोनों इसके पास स्पीड आ गई, कोई इश्यू नहीं है। अब देखो इसका टाइम ऑफ फ्लाइट अपन निकालते हैं, तो टाइम ऑफ फ्लाइट जो टाइम ऑफ फ्लाइट यहाँ पे प्रोजेक्टाइल का वही टाइम ऑफ फ्लाइट किसका या टाइम टेकन है वो किसका आपका कार्ट का है। तो देखो T projectile is equal to बेटा जी क्या है, टी कार्ट, दोनों आपस में इक्वल, तभी तो इसी पॉइंट वापस ये पहुंच पाएगा। तो टी प्रोजेक्टाइल कितना बेटा होता है, two U Y upon G is equal to यहाँ टी कार्ट, वो Only डिस्टेंस अपॉन टाइम है, एट्टी अपॉन थर्टी, तो ये हो गया आपका एट्टी अपॉन थर्टी है ना, डिस्टेंस अपॉन अपन करते हैं स्पीड। अब अगर मैं इसको यहां से जी को 10 मान लूं, 10 को उड़ा दूं इससे, ओके, 2 से इसको उड़ा दूं कितना हुआ 40, तो हमारे पास U Y, U Y is equal to हो गया forty by three metre per second. अब ध्यान देने वाली बात यह है, वी वाई का मतलब हमको मिल चुका है वी, है ना, इसका वी मिल गया जिसको जिससे अपन इसको थ्रो किया था। पर आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा कि प्रोजेक्टाइल की कार्ट के रेस्पेक्ट में स्पीड कितनी है, तो हमको पूछा है वी प्रोजेक्टाइल कार्ट के रेस्पेक्ट में, वीपी माइनस का वीसी, अगर वीपी में से वीसी उड़ाता हूं तो यू आई केप से यू आपका कैंसिल हो जाएगा, तो ओनली आपका बचेगा वी जे केप। तो वी हमने फाइंड करा है वो है फोर्टी अपॉन थ्री, तो आपका आंसर कितना देखो आ जाएगा forty upon three metre per second J cap. और इसका अगर निकालना हो मैग्नीट्यूड तो आपका आंसर फोर्टी अपॉन थ्री आ जाएगा। तो फर्स्ट थिंग इसमें ये देखनी है कि इसको नेट स्पीड कितनी मिल रही है, पूछ देखो इसमें इसकी नेट स्पीड कितनी है वो हम ज्ञात करेंगे, तो वो तो कितनी 30 का स्क्वायर प्लस फोर्टी अपॉन थ्री का स्क्वायर अपन रूट कर पाएंगे। पर ये पूछे कि कार्ट के रेस्पेक्ट में कितनी इसको स्पीड मिली है वो है, तो वो हमारे पास है कितनी फोर्टी अपॉन थ्री आ जाएगी। ठीक है, बहुत ही प्यारा प्रश्न था भाई ये।
नेक्स्ट देखो, ये बेसिक क्वेश्चन है। A ball is thrown upward in such a way that it returns to ground describing a parabolic path, which of the following remains constant. अपन जानते हैं इसमें जो वेलोसिटी है उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, इसमें कोई इश्यू नहीं है, बच्चे सब जानते हैं इसका। इसका आंसर आपका हो जाएगा वेग का क्षैतिज घटक, या इसमें आपका हो सकता है जो मोमेंटम है उसका भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, वेग वेलोसिटी या मोमेंटम का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। और तीसरी थिंग इसमें कौन सी है, मैकेनिकल एनर्जी, वो यहाँ पे कांस्टेंट रहते हैं, बाकी सब तो वेरी करेंगे। गेंद की काइनेटिक एनर्जी वेरी कर रही है, स्पीड है वेरी कर रही है, और वर्टिकल कंपोनेंट बिल्कुल आपका वेरी कर रहा है। इसका आंसर आपका आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, a boy is thrown upward, a body is thrown upward from the earth surface with velocity 5 meter per second and from a planet surface with velocity 3 meter per second, both follow the same path. दोनों सेम पाथ का मतलब दोनों का सेम हाइट है, सेम उसकी मैक्सिमम हाइट है, सेम इसकी रेंज है, वो दोनों बराबर है। Okay, both follow the same path, what is the projectile acceleration due to gravity on the planet. तो प्लैनेट पे उसकी ग्रेविटी का एक्सेलरेशन कितना वो आपको पूछा जा रहा है, और फेंक रहे कैसे, 5 और 3 से। तो देखो इसमें दो केस है, एक तो है ऑन अर्थ और दूसरा है हमारे पास ऑन एनी प्लैनेट। हम इसको वर्टिकली अपवर्ड थ्रो कर रहे हैं, यहां हम ले रहे हैं इसका 5 मीटर पर सेकेंड और ये बेटा जी है 3 मीटर पर सेकेंड। यहां तो हमको मालूम है एक्सेलरेशन कितना है, जी है, पर वहां कितना मालूम नहीं है। तो हम इसमें ये करें दोनों सेम पाथ को फॉलो कर रहे हैं, तो जी का वैल्यू आपको यहाँ डिफरेंट करना, बाकी सब यानी इसका हाइट आपका सेम होना चाहिए, रेंज इसकी सेम होनी चाहिए। तो कोई सा एक फॉर्मूला मैं हाइट की यूज करता हूँ, बात करता हूँ, हाइट वाला फॉर्मूला लेता हूँ। तो एच का फॉर्मूला हमारे पास वर्टिकली वाले में कितना होता है बेटा जी, U square upon two G होता है ना, U square upon two G. पर प्रैक्टिकली इसको अपन इक्वेशन से फाइंड करेंगे तो ये आपका U square upon two A, मैं इसको करता हूं two A Y, U different है, ए डिफरेंट है, तो एच हमको यहाँ पर देखनी, एच बराबर है, एच कांस्टेंट है, तो एक तरह से जब एच कांस्टेंट है तो मैं ये कहता हूँ A Y proportional to U square, बस हो गया खेल। अब इसमें फाइंड करना है तो कर दो इसको A Y dash upon A Y, ये अर्थ के लिए इज इक्वल टू यू, यहाँ पर ये कितना यू स्क्वायर कर दो, यू डैश स्क्वायर अपॉन कितना बेटा जी यू स्क्वायर, ये किसी प्लानेट के लिए, प्लानेट के लिए अर्थ का और अर्थ का। तो देखो इसमें ए वाई डैश हमको फाइंड करना है, ये हमारे पास है कितना ten is equal to U dash square, यानी थ्री का स्क्वायर कितना बेटा नाइन, और यू स्क्वायर ये कितना मेरे पास है फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव, अब इसको अपन करेंगे सॉल्व। जैसे अभी अपन इसको सॉल्व कर रहे थे तो हमारे पास ए वाई डैश आया था nine upon twenty five into ten, है ना। अगर मैं इसको यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करता हूँ, टेन से मल्टीप्लाई टेन से करता हूँ यहाँ पे डिवाइड, तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव कितना देखो हो गया बेटा जी, फोर, ठीक है। अब फोर है तो इसमें अपन देखें तो नाइन इंटू फोर कितना हुआ, थर्टी सिक्स, है ना, थर्टी सिक्स अपॉन टेन तो थ्री पॉइंट सिक्स आ गया, थ्री पॉइंट सिक्स। यहाँ ऑप्शन तो थ्री पॉइंट फाइव है, फिर कितना फोर है। अब इसमें से कौन सा अपन ठीक करेंगे, तो जी हमने यूज किया था कितना, देखो टेन यूज किया है। अब जी को नाइन पॉइंट एट अपन यूज करेंगे तो वैल्यू कुछ और कम आएगी, वो तो नाइन पॉइंट एट अपन यूज करते हैं इसको सोल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आपकी आती है three point five two eight के आसपास आएगी, और इसलिए हम इसका आंसर अब क्या टिक कर पाएंगे, इसका राइट आंसर आप कर पाएंगे सेकंड। ओके, तो यहाँ फोर नहीं करना बेटा ना, टेन आपको दिया हुआ नहीं, अगर टेन दिया होता, यदि यहाँ लिखा होता है take g ten metre per second square, तब आप फोर इसमें सही टिक करते। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, अगले प्रश्न में देखो। तो यहाँ दे रखा हम लोगों को दो two particles A and B are projected with same speed so that the ratio of their maximum heights reached is three ratio one. If the speed of A is doubled without altering other parameters, the ratio of the horizontal ranges uh, attained by A and B is। तो इसमें आपको रेंज है वो पूछ जा रही है, आपको दे रखी है ए और बी की अधिकतम ऊंचाइयों का अनुपात, ठीक है। तो देखिए प्रश्न में जो मेन इसका कॉन्सेप्ट है वो तो क्या है कि two particles A and B are projected with same speed, दोनों को अपन सेम स्पीड से थ्रो कर रहे हैं, और उसके बाद that the ratio of their maximum heights reached is three ratio one. जब स्पीड तो उनकी सेम है तो हाइट अब डिफरेंट कब होगी, कब या कब हो सकती है, तो उसमें आपका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है वो आपका डिफरेंट होगा। तो ध्यान दें, एच होता है u square sine square theta upon two g, जहां स्पीड दोनों की सेम है, जी वैसे कांस्टेंट है, तो एच यहाँ पे साइन स्क्वायर के समानुपाती हो गया, और इससे पर निकालते हैं साइन थीटा, तो रूट एच हो जाएगा भाई। अब sine theta upon sine theta two करता हूं तो मेरे पास रूट थ्री बाई वन आएगा। अब देखो ये ऐसा कब पॉसिबल है, अगर मैं इसको देखो यहाँ पर टू से मल्टी टू से डिवाइड कर दूं और इसको भी टू से कर दूं डिवाइड, तो अगर मैं यहाँ पे इन दोनों ही इक्वेशंस को, दोनों इस पार्ट को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करता हूँ दोनों तरफ, तो हमारे पास रूट थ्री बाई टू और यह बन गया वन बाई टू। तो अब देखें इससे कंपेयर करने पे साइन थीटा वन अगर रूट थ्री बाई टू मान लेता हूं तो थीटा वन कितना मेरे पास आया बोलो सिक्सटी डिग्री, और साइन थीटा टू मेरे पास वन बाई टू है तो थीटा टू हम लोग कर सकते हैं कितना बेटा थर्टी डिग्री। अब आपको पूछा है कि अगर स्पीड आपने क्या रखी थी, पहले सेम रखी थी, अब सुनो यदि एक ही स्पीड को अदर जो इसके पैरामीटर है उनको कांस्टेंट रखते हुए डबल कर दें, एक ही स्पीड को डबल किया गया है, अब एक ही स्पीड को अपन डबल करेंगे, बाकी सब पैरामीटर आपके फिक्स है, एंगल आपके वही रहने हैं, तो आपको पूछा कि रेंज जो है उनका रेशियो कितना है, तो देखो रेंज का फॉर्मूला अपन जानते हैं, यू स्क्वायर ये आपका है sine two theta upon g, इसको अपन यूं कर दें यू स्क्वायर ये हो गया आपका टू साइन थीटा और कोस थीटा अपॉन जी, ये तो करेंगे बेटा। अब केवल हमको इन दोनों की रेंज है उसका रेशियो फाइंड करना है, रेशियो हम देखेंगे और यहाँ इसकी तो आवश्यकता नहीं देखो, क्योंकि हमें इसकी कोई आवश्यकता नहीं, हम सीधे इसी से इसको कर पाएंगे। R equal to U square sine two theta upon g. Theta one, दो हमारे पास प्रोजेक्टाइल है, पहले का एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना सिक्स डिग्री का है, सेकंड कितना थर्टी डिग्री का है, तो दोनों के एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपको मिल चुके हैं। स्पीड हमने क्या कर रखी है देखो, स्पीड हमने कहा कि एक ही स्पीड को हमने डबल किया है, बी की स्पीड अपन ने उतनी रखी है, तो पहले दोनों की स्पीड कितनी यू और यू थी, अब ए की स्पीड हम लोग कितनी कर लेते हैं टू you, और बी की स्पीड अभी भी कितनी अपन लेंगे यू। तो देखो अब इसका रेंज का अपन निकालेंगे इसी से फॉर्मूला देखो, तो मैं लिखा हूं इसको R A dash upon R B dash is equal to, यह है यू ए डैश का स्क्वायर, वो हम लिखें तो डबल कर दिया ना, तो कर दूं बेटा जी four U square, but B की स्पीड तो अब भी कितनी है स्टिल रिमेन्स कांस्टेंट, वो आपका यू स्क्वायर है। अब एंगल की बात करता हूं, थीटा वन हमारे पास कितना सिक्स डिग्री का है, तो साइन टू थीटा वन तो साठ इंटू दो कितना हुआ एक सौ बीस, तो ये होगा साइन एक सौ बीस, और साइन एक सौ बीस कितना होता है बेटा जी, वो होता है root three by two upon, फिर हम देखें यहाँ पर दूसरे वाले केस में साइन टू थीटा तो थर्टी का डबल हम करते हैं सिक्सटी हो जाएगा, और साइन सिक्सटी भी कितना होता है root three by two, root three by two, ये इससे कैंसिल हो चुका, यू स्क्वायर से ये भी आपका कैंसिल हो गया, तो हमारे पास इसका आंसर आ गया four ratio one, four ratio one. तो ए की जो हॉरिजॉन्टल रेंज है वो बी से अब कितनी चार गुना है, और ऐसे में इसका आंसर हम कर पाएंगे थर्ड, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा थर्ड। ओके, बढ़े आगे भी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन कि एक बुलेट है उसको अपन यू स्पीड से थ्रो कर रहे हैं या फायर कर रहे हैं, जो कि क्षैतिज समतल से जो हॉरिजॉन्टल है उससे सिक्सटी के एंगल पे है वो फेंका जा रहा है। तो अब ये कह रहा है कि अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने पर गोली के वेग का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होगा मैक्सिमम हाइट पर, तो टॉप पर, टॉप पे उसका अपन निकालते हैं जो वेलोसिटी कितना होता है, तो टॉप पे तो उसके पास स्पीड रहती भी कौन सी है, वी टॉप तो ओनली you x रहता है बेटा, तो यू एक्स तो कांस्टेंट रहता है ना, तो यू एक्स बराबर तो कितना होता है u cos theta, u cos sixty, तो यू बाई टू, तो इसका आंसर आपका कितना फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट देखो ये देखो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका बहुत सिंपल सा ट्रिक भी है, आप कर सकते हो। एक गेंद है जिसकी गतिज ऊर्जा ई है, यानी कोई गेंद है उसकी काइनेटिक एनर्जी हमारे पास है ई। जैसे मान लो यहाँ से अपन थ्रो कर रहे हैं गेंद को और इसकी अगर यू स्पीड है और एम इसका मास है, तो इसकी जो यहाँ से अपन थ्रो करें इसको मैकेनिकल एनर्जी कर दूं, वो वैसे यू प्लस के होती है बेटा, पर यू तो यहाँ पर कितनी जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी तो रहेगी ना, तो कितनी जीरो प्लस ई। अब ई वैसे है कितनी है, वो काइनेटिक ही है, हाफ एम यू स्क्वायर. तो जिससे इसको अपन यहाँ से थ्रो करते हैं उस समय इसकी जो मैकेनिकल एनर्जी आप बोलें तो बोल सकते हैं, इसकी टोटल जो काइनेटिक एनर्जी है बोले तो वो बोल सकते हैं वो कितनी ई है, हाफ एम वी स्क्वायर है, के है, इस रूप में हमारे पास दे रखी है। इस पॉइंट पे इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है मानते हैं हम लोग जीरो। अगर रेफरेंस मान ले अर्थ की सरफेस को तो इस बिंदु पे इसके पास टोटल कौन सी काइनेटिक है, यहाँ पर आने पर इसके पास काइनेटिक भी है, इसके पास पोटेंशियल भी है, और कितनी है वो अपन फाइंड करते हैं। तो इसके बेसिक फॉर्मूले आते हैं, यहाँ आपको निकालनी हो काइनेटिक, तो देखो टॉप पर काइनेटिक हमेशा होती है के कोस स्क्वायर थीटा। अब के कौन सी इनिशियल है, ये ये आपकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है, उसको अपन यहाँ यूज कर दें अगर ई, तो देखो काइनेटिक में अपन लिखते हैं, काइनेटिक में आता ना के, तो मैं इसके कहता हूँ के टी इक्वल टू सिंपल, मैंने इसको लिखा था ऐसे के, ये के कौन सी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है, तो काइनेटिक निकालना हो तो के और काइनेटिक में कैसे कोस, कोस में क्या ही आपका वर्ड आता है, तो के इंटू कोस स्क्वायर, और आपको निकालनी पोटेंशियल वो आपकी है के इंटू साइन स्क्वायर थीटा। बहुत सिंपल है, ये टॉप की एनर्जी है, ये आपकी इनिशियल टोटल मैकेनिकल बोल सकते हो या टोटल इसकी कौन सी काइनेटिक एनर्जी है। अब बेसिक क्वेश्चन है कि 45 डिग्री पे उसको अपन फेंक रहे हैं तो टॉप पॉइंट पे इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है, तो के टी इक्वल टू के, इसको अपन कर देंगे यहाँ पर ई, और कोस स्क्वायर कितना देखो है 45, और कोस 45 होता है वन अपॉन रूट टू, उसका अपन स्क्वायर करते हैं तो कितना वन अपॉन टू, तो ई बाई टू इसका आंसर आपका आ जाएगा। सेकंड इसका आंसर हम कर सकते हैं। बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन देखो। तो अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है, बहुत ही प्यारा प्रश्न है, जी मैन का पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक प्रोजेक्टाइल को हम आई प्लस फोर जे से थ्रो कर रहे हैं, जहां आई है वो अर्थ की सरफेस के अलोंग है, जे यहाँ पर कैसा वर्टिकल अलोंग है, और जी दे रखा है अपने को टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आपको निकालना है trajectory of path of projectile, प्रक्षेपी पथ की समीकरण आपको निकालनी है। तो बेसिक जो प्रोजेक्टाइल होता है उसकी अपन इक्वेशन पढ़ते हैं तो वो आपको मालूम है, y इक्वल टू होता है ना x tan theta minus कितना g x square upon two u x square, ये बेसिक आपका फॉर्मूला होता है। यहाँ पे अगर आपको tan थीटा निकालना हो तो मेरे पास है you x U Y, है ना, coefficient of j upon coefficient of i, तो four upon one tan theta equal to आपका आ गया फोर बाई वन यानी फोर आ गया। तो मैं टेन के स्थान पे लिखूं फोर, तो फोर एक्स माइनस जी हमने लिखा है दस एक्स स्क्वायर अपॉन टू। अब you x कितना देखो, you x का मतलब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वो है बेटा हमारे पास कितना वन।
तो इसको लिखता हूं ओनली वन, तो टेन अपॉन टू हो गया फाइव। तो आप देखिएगा y is equal to four x minus कितना फाइव एक्स स्क्वायर, ये इसका प्रॉपर आपका आंसर हो जाएगा। तो हम टिक कर सकते हैं इसमें फर्स्ट, ठीक है, y equal to four x minus five x square, ये इसका प्रॉपर आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए अगला question, a body is projected from the ground with a velocity of 3i cap plus 10 j cap, the maximum height attained and the range of the body respectively are. तो आपसे सिंपल दे रखा है, इसका प्रक्षेपण वेग दे रखा है, ये आपका ux, ये हमारे पास है uy, तो ux कितना है 3 मीटर पर सेकंड और uy हमारे पास है 10 यानी 10 मीटर पर सेकंड। और आपसे पूछा है कि इसकी h मैक्सिमम कितनी है और इसकी रेंज कितनी है, ये आपसे पूछी जा रही है। तो देखो कंपोनेंट के रूप में जो फॉर्मूले आपके होते हैं बेसिकली t होता है ना टू you साइन, तो two u y upon g आप निकालते हैं h, ये होता है u y square upon two g, basic formula आपको ये याद होना चाहिए। और r होता है two u x u y upon g होता है। आपसे पूछा है पहले h, h कितना होता है यू वाई स्क्वायर, हमारे पास यू वाई बेटा कितना है 10, ओके, तो 10 का स्क्वायर कितना हुआ 100 है ना, 10 का स्क्वायर 100 हो गया अपॉन टू जी, जी को दे रखा है अपन को 10, तो टू इंटू दिस, इसको डाउन ये कैंसिल, 10 अपॉन टू कितना 5 मीटर पर आ जाएगा। आपको निकालनी रेंज, तो two u x u y upon g हम लोग करेंगे, तो टू you x हमारे पास है थ्री, यू आई बेटा कितना है दस अपॉन टेन, टेन से टेन को कैंसिल करो, थ्री इंटू टू कितना आएगा सिक्स, तो फाइव और सिक्स, फाइव मीटर और सिक्स का आंसर आपका आ जाएगा। बेसिक क्वेश्चन अब ये आपको आने चाहिए। नेक्स्ट देखो, अब इसकी बातें अपन सारी सीखी हुई है। देखो यहाँ कह रहा है कि एक प्रक्षेप को सैंतीस से पैंतालीस के कोण पे अपन फेंक रहे हैं, कोई प्रोजेक्टाइल हमारे पास है उसको अपन हॉरिजॉन्टल से 45 पे थ्रो कर रहे हैं, तो प्रक्षेप तो प्रक्षेप जो प्रक्षेप पॉइंट है वहां से देखने से प्रक्षेप के उच्चतम बिंदु पर उसका उन्नयन कोण कितना होगा, एंगल ऑफ एलिवेशन। देखो यहाँ लिखा ना नयन कोण, तो नेत्र जो है मान लो अपन यहाँ इस पॉइंट पे मान ले खुद को और हम इस देख रहे हैं प्रोजेक्टाइल को, तो यहां से हॉरिजॉन्टल से हमने अपनी आई को किस एंगल से ऊपर एलिवेट कर रखा है, ऊपर कर रखा है, वो एंगल आपसे पूछा है। तो हमने ठीक अभी कुछ देर पहले डिस्कस किया था कि एक ही प्रोजेक्टाइल के लिए जब 45 डिग्री के अपन केस की बात करते हैं, उसमें अगर h इसकी दे रखी है हम लोगों को, तो r कितनी होती है 4h। याद करो एक केस पे थी h की डबल थी, और जो एक ही प्रोजेक्टाइल की अपन बात कर रहे थे उसी सेम प्रोजेक्टाइल के लिए मैक्सिमम रेंज वाले केस में यदि h हमारे पास 10 थी तो मैंने कहा था ये थी कितनी 4 गुना यानी 40 मीटर थी, इसको h मान लेता हूं तो कितना आ गया 4h। अब देखो इस पॉइंट पे जब है तब हम इसको देख रहे हैं तो इसका एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है, तो हमको अल्फा निकालना है, तो बेटा जी कर दो यहाँ पे टेन अल्फा, तो होगा क्या, ये इसका परपेंडिकुलर अपॉन इसका बेस, तो इसका परपेंडिकुलर हाइट है एच और बेस कितना है इसका फोर एच नहीं है, जस्ट इसका मिड पॉइंट है, तो फोर एच का हाफ कर दो टू एच, ये लो बेटा टू एच हो गया। तो टेन अल्फा मेरे पास कितना वन बाई टू आ गया। टेन अल्फा अगर मेरे पास आ चुका है वन बाई टू, तो अल्फा कितना हुआ, ये है tan inverse one by two, tan inverse one by two, tan inverse one by two, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। देखो ये NEET में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। किसी प्रोजेक्टाइल का इनिशियल वेलोसिटी ए पॉइंट पर दे रखा है टू आई के प्लस थ्री जे के, तो इसका बिंदु बी पर वेलोसिटी कितनी होगी, बी पर। तो अपन जानते हैं यहाँ इसकी हॉरिजॉन्टल स्पीड तो उतनी रहेगी, वो तो दो आई है वो उतनी रहेगी, परंतु वर्टिकल स्पीड पहले कैसी अपवर्ड थी, अब ठीक डाउनवर्ड हो जाएगी। इस एंगल के लिए अपन यूज करेंगे। तो जस्ट जो इसकी वर्टिकल स्पीड थी पहले प्लस की थ्री जे के, वो हो जाएगी माइनस का थ्री जे के, तो इसका आंसर अपन क्या लिख देंगे भाई, टू आई माइनस का थ्री जे के। कोई इशू नहीं है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आपका हो जाएगा। बढ़े आगे तो कुछ क्वेश्चन देखिए अगले। नेक्स्ट देखो अगला क्वेश्चन है, a particle crossing the origin of coordinate at time t equal to 0 moves in the xy plane with a constant acceleration a in the y direction। इसका मतलब अपने को ay जो कि g हम लोग यूज करते हैं उसके स्थान पर दे रखा है हम लोगों को a, है ना, ay। प्रोजेक्टाइल मोशन में हम लोग तक ay हमारे पास g होता है, पर उस ay को यहाँ पे क्या दे रखा है, a मान लिया गया है। ओके, अब ये कह रहा है if the equation of motion is y equal to b x square, इसका मतलब जो पहला पोर्शन जो होता है ना x tan थीटा वो जीरो है, है ना, वो आपको दे रखा है। If its equation of projectile is this where b is constant, its velocity component in the x direction, यानी इसका हमको वेलोसिटी का x घटक है वो फाइंड करना है। तो हम जानते हैं जो ट्रेजेक्टरी ऑफ प्रोजेक्टाइल होता है y equal to x tan theta minus आप करते हो जी एक्स स्क्वायर। अब g का मतलब ay हो गया और ay के स्थान पे हमको दे रखा है बेटा जी a, ये हमने कन्वर्ट कर दिया और इसका ये पार्ट आपको दिया हुआ नहीं, ये हम जीरो कर देते हैं। तो हमारे पास y इक्वल टू कितना only a x square upon two u x square है और u x से आपसे पूछा है और हमको y दे रखा कितना है zero plus b x square. Just इसको इससे कंपेयर कर दूं, इसको कंपेयर करूंगा देखो, तो जस्ट इसको इसके कंपेयर करता हूं तो मेरे पास b x square equal to कितना आया, ये एक्स स्क्वायर से इसको कंपेयर करने पे कैंसिल हो गया, तो हमारे पास a upon two u x square देखो हमारे पास आ गया a upon two u x square is equal to ये है बेटा जी b। अब हमको यहाँ निकालना है you x, तो you x मेरे पास कितना a अपॉन टू बी का रूट है ना, a अपॉन टू बी का root, a upon two b का रूट, इसका मतलब आपका सेकंड आंसर हो जाएगा। बढ़ूं आगे, नेक्स्ट देखो अगला क्वेश्चन अपन देखें तो उसमें है कि an object is projected so that its horizontal range capital R is maximum, उसकी रेंज है वो मैक्सिमम है, तो रेंज के मैक्सिमम का मतलब है कि उसको थीटा इक्वल टू 45 डिग्री पे उसको थ्रो कर, करा है। If the maximum height attained by the object is capital H then the ratio of R by H is, वैसे तो अपन जानते हैं कि जिस समय एक प्रोजेक्टाइल मैक्सिमम रेंज के लिए होता है उस समय आर है वो एच का 4 टाइम्स होता है, तो इसका आंसर तो कितना हो जाएगा बेटा, 4 फर्स्ट हो जाएगा। परंतु यहाँ पर भी कुछ चीजें और सीखें, हमारे पास तीन इसके बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन वाले फॉर्मूले हैं जिसपे क्वेश्चंस आपके मोस्टली आते हैं। तो पहला है रतन चोर है, रतन चोर है, Ratan R tan theta equal to four H, चोर है मतलब 4 है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो जिस समय हम लोग इसको थ्रो करते हैं किसमें, 45 डिग्री पे, तो 40 टेन 45 कितना होता है, टेन 45 वन हो गया ना, तो आर इक्वल टू फोर एच। पर एक ही प्रोजेक्टाइल के लिए जिसके दो केस हमने एक वर्टिकल का, का लिया था, एक रेंज आर का था मैक्सिमम वाला, वो दोनों आपका अलग अलग होते हैं, परंतु इस वाले में तो आप आराम से कर पाएंगे। तो आर अपॉन एच कितना, 4 आपका आंसर आ गया। एक है इसमें आर ओ टी का आपस में क्या रिलेशन है, तो राहुल आधा गटको, राहुल को आधा गटको, राहुल को आधा गटको, तो राहुल का मतलब यार राहुल आधा पागल है, ऐसे कुछ यूज कर सकते हो। राहुल आधा पागल है, ये यहां से इसको मैं यूज करता हूं, जोड़ता हूं इसको ट्रिक को, तो R equal to half G T square. देखो राहुल को आधा ग टे टे को ऐसे यूज करो, इसको ग टे टे को दो बार टे यूज करेंगे तो हमारे पास ये टे का मतलब टी स्क्वायर हो गया और कोट थीटा आ जाएगा। अब इसमें आर ओ टी के क्वेश्चन आते हैं तो इजीली आप इसको टेकल कर पाएंगे। जी हम टेन यूज कर लेंगे। तो देखो क्वेश्चन आते हैं कि अगर 45 डिग्री अपन यूज करते हैं उस समय आर है और टी में आपस में क्या रिलेशन है, तो आर इक्वल टू हाफ, ये देखो ten upon two five R और कोट टेन फोर्टी फाइव अगर कितना वन है तो कोट फोर्टी फाइव भी वन ही होता है, ये आपका वन हो गया। तो आर और टी में आपस में क्या रिलेशन है, आर इक्वल टू है फाइव टी स्क्वायर, आर हो गया फाइव टी स्क्वायर, ये बन जाएगा। H equal to half G T square, T है कौन सा, मान लो टॉप जाने का वाला समय, और time of flight upon T capital use करते हैं ना, तो टी तो कितना होता है, अगर मान लो time of flight capital T है और केवल जाने का समय उसको अपन स्मॉल टी यूज करते हैं, तो H equal to half G T square. किसी बॉडी को अपन थ्रो करते हैं बेसिकली, तो हमको जान, हम जानते हैं कि उसका फॉर्मूला कितना होता है टाइम का, या हाइट कितनी होती है टी के टर्म्स में, H equal to half G T square. पर इस टी के स्थान पे हम लिखते हैं टी बाई टू, तो half G T by two का स्क्वायर कितना, टू का स्क्वायर फोर इंटू टू कितना एट आ गया, ये one by eight G T square. ये बिल्कुल फिक्स तीन आपके फॉर्मूले हैं, बहुत काम आते हैं, आराम से इसको अपन टेकल कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो अगला है, एक पिंड है वो क्षैतिज से बीटा कोण पर you metre पर सेकंड की चाल से हम थ्रो कर रहे हैं, तो देखो वापिस वो पहले वाला क्वेश्चन आ गया, मैंने कहा था ना काइनेटिक निकालनी हो तो कैसे कोस, देखो काइनेटिक में कै कै फिर कौन सा कोस में भी कै हम टर्म यूज करते हैं, तो के टॉप इज इक्वल टू है के कोस, और वैसे फॉर्मूले बनाने होते हैं तो कोई इश्यू नहीं होता, आराम से बन जाते हैं। तो एक पिंड को क्षितिज से बीटा कोण पर हम you metre पर सेकंड की स्पीड से थ्रो कर रहे हैं, और आपसे पूछा कि इसके टॉप पर काइनेटिक एनर्जी उसकी आरंभिक काइनेटिक एनर्जी के थ्री बाई फोर हो जाती है, तो बीटा कितना है। तो टॉप पे हमको निकालना है K top is equal to K initial या mechanical initial cos square theta. अब देखो आपको दे रखा है के टॉप कितनी है, इनिशियल की three by four, three by four into E, इसे आपका कैंसिल हो गया। कोस स्क्वायर मेरे पास कितना थ्री बाई फोर है, तो कोस कितना, इसका रूट हम करेंगे तो रूट थ्री बाई टू, तो कोस थीटा अगर हमारे पास रूट थ्री बाई टू है, थीटा कितना आएगा थर्टी डिग्री, तो इसका आंसर आप कर देंगे थर्टी डिग्री। ओके, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, a ball is thrown upwards at an angle of 6 degree to the horizontal. It falls on the ground at a distance of 90 meter. If the ball is thrown with the same initial speed at an angle of 30 degree, अपन जानते हैं जब किसी प्रोजेक्टाइल को, जैसे बेसिकली अपन पढ़ते हैं कि अगर मैं किसी प्रोजेक्टाइल को सेम स्पीड से थीटा और वर्टिकल थीटा या हॉरिजॉन्टल से थीटा और 90 माइनस थीटा पे थ्रो करता हूं तो रेंज सेम आती है। तो वही क्वेश्चन आपका पहले 60 पे कितना आपका 30 पे, सम कितना आपका 90 है, सम कितना है 90, तो उस केस में इसकी रेंज तो आपकी पहले जितनी 90 मीटर ही रह जाएगी। ओके, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो यहां तक आराम से कर लीजिए भाई। तो देखिए अगले कुछ क्वेश्चंस, तो जिसमें पहला है कि four bodies P, Q, R and S are projected with equal velocities having angles of projection 15 degree, 30, 45 and 60 with the horizontal respectively. The body having shortest range is, यानी हम किसी बॉडी को सम, आ, समान वेग से समान सेम वेलोसिटी से हॉरिजॉन्टल के साथ हम इन एंगल के साथ अगर थ्रो करते हैं तो आपसे पूछा है कि कौन से केस में रेंज आपकी है कम से कम, सबसे कम रेंज किसमें वो आपको पता करनी है, और वेलोसिटी हमारे पास है कांस्टेंट, तो अपन जानते हैं रेंज होता है क्या है, U square sine two theta upon G होता है, जी कांस्टेंट है, एक ही स्थान पे अपन यूज कर रहे हैं, स्पीड दे रखी है अपने कांस्टेंट, तो आर अब किस पे डिपेंड कर रहा है, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है साइन टू थीटा, ठीक है। तो हम यहाँ पर R one, R two, R three, R four मान लेते हैं और वो साइन टू थीटा पे डिपेंड कर रहा है, उसी पे ही डिपेंड कर रहा है। तो फर्स्ट में कितना साइन देखो 15 का डबल करें कितना 30, तो साइन 30, दूसरे में 30 का डबल कितना साइन 60, 45 का डबल कितना साइन 90 और 60 का डबल कितना साइन 120। तो हम इसका रेशियो निकाल लेते हैं, उसके बाद कंपेयर कर लेंगे। तो देखिए साइन 30 आपका वन बाई टू होता है, साइन 60 कितना रूट थ्री बाई टू होता है, साइन 90 कितना आपका 1 होता है, साइन 120 आपका रूट थ्री बाई टू होता है। अब इसका ऑर्डर फाइंड करना है तो हम क्या करते हैं बेटा जी, इसको यहाँ पे पूरी इक्वेशन को मैं 2 से कर दो मल्टीप्लाई। अगर 2 से इसको अपन मल्टीप्लाई करेंगे टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से टू कैंसिल हो गया, टू से यहाँ इससे मल्टीप्लाई हो गया, ये टू से टू कैंसिल हो गया, ये टू से टू आपका कैंसिल हो गया, तो one ratio root three, ratio कितना टू और ये आपका रूट थ्री। तो देखें इन दो केस की रेंज आपकी बराबर है। उसके बाद ये वैसे पूरा देखो तो one one point seven three two, ये आपका टू रेशियो कितना, ये आपका वन पॉइंट सेवन थ्री टू। तो रेंज सबसे बड़ी कौन सी ये वाली है, उसके बाद ये दो हैं, और सबसे कम कौन सी ये वाली है, यानी इसको ए बी सी डी के रूप में मानते हैं या R one R R three four के मानते हैं। तो देखो आप देखें इसमें आर थ्री सबसे अधिक है, तो ऑर्डर अगर लिखना हो ना, ऑर्डर आपको लिखना हो तो आर थ्री सबसे बड़ा है, फिर कौन सा are to और आर फोर आपके बराबर है, और सबसे कम कौन सी आ जाएगी आर वन। ठीक है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा पी, फर्स्ट इसका आंसर अपन कर पाएंगे। कम से कम पूछा, मैक्सिमम पूछे तो मैक्सिमम कौन से का आएगा भाई, वो तो 45 डिग्री पे आना है, वो कौन सा आर थ्री यानी पी क्यू आर पार्टिकल का हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हमसे पूछा है कि निम्न से कौन से कारक किसी खिलाड़ी के द्वारा लंबी कूद के दौरान पृथ्वी पर तय की गई क्षैतिज दूरी को प्रभावित करता है। Which of the following sets of factors will affect the horizontal distance covered by an athlete in a long jump event on earth? तो अर्थ पर इसका मतलब जी कांस्टेंट है, ओके। तो अब इसके जो आंसर हम देखेंगे तो कौन से पे क्या कर रहा है, तो देखो आप जानते हैं रेंज होती कितनी, U square sine two theta upon G होता है। जी अर्थ की सरफेस पे आपका कांस्टेंट है, ऐसी स्थिति में सिर्फ और सिर्फ यू और एंगल आपकी इंपॉर्टेंट है। हम जानते हैं जिस समय एंगल आपका 45 डिग्री का होता है उस समय आपकी रेंज होती है मैक्सिमम। तो इसकी मैक्सिमम होने के लिए यू अधिक से अधिक होनी चाहिए और थीटा आपका होना चाहिए प्रॉपर 45 डिग्री। तो थीटा भी यहाँ इंपॉर्टेंट है और जो व्यक्ति कूदता है उसकी डायरेक्शन है, उसकी आरंभिक स्पीड भी इंपॉर्टेंट है। तो देखो यहाँ पे सेकंड आंसर आपका बिल्कुल साफ साफ नजर आ रहा है, इश्यू कोई है नहीं इसमें, आराम से इसको अपन टिक कर पाएंगे। ठीक है भाई, नेक्स्ट देखो, प्रक्षेपी गति में उच्चतम बिंदु पर वेग कितना होता है, अपन जानते हैं ओनली हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है और उसका वैल्यू कितना होता है यू कॉस थीटा। नेक्स्ट देखें, निम्न से कौन से कारक किसी, अच्छा बैक आगे क्या, वापिस चलते हैं। एक वस्तु क्षैतिज से 30 डिग्री कोण पर 9.8 मीटर पर सेकंड के वेग से प्रक्षेपित की जाती है तो कितने समय बाद पृथ्वी पर वापस आ जाएगी? तो इसका मतलब आपसे पूछा टाइम ऑफ फ्लाइट। अब ये क्वेश्चन जानबूझ के मैंने डाला था क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया NEET में, तो कई बार बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, हमको ऐसे अफसोस नहीं करना है, क्वेश्चन तो कोई भी आ सकता है, इजी हो चाहे हार्ड। तो हम इसमें निकालते हैं time of flight, two U Y upon कितना जी आ जाएगा, या टू यू वाई कितना आपका होता है U sine upon G. Okay, value put करेंगे तो टू यू हमको दे रखा है नाइन पॉइंट एट, तो अपन नाइन पॉइंट एट रख देंगे, और sine theta thirty degree one by two हो गया, और जी हम यहाँ यूज कर रहे हैं नाइन पॉइंट एट, तो देखिएगा ये इससे कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल, हमारे पास आंसर आ गया वन सेकेंड। इसका सेकंड आंसर आपका हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, बढ़ते हैं आगे देखो, अगला क्वेश्चन है कि प्रक्षेपी की अधिकतम ऊंचाई पर चाल उसकी आरंभिक चाल की आधी है, तो प्रक्षेप का कोण कितना होगा? तो अपन जानते हैं कि u जो टॉप होता है वो Only you x ही होता है, और u top दे रखा है कि आरंभिक चाल की आधी है, यानी u by two is equal to u, और you x यानी इसका you x होता है आपका u cos theta, तो u से u आपका कैंसिल हो गया, कोस थीटा मेरे पास कितना वन बाई टू आ गया, तो किस एंगल से फेंका गया होगा? कोस थीटा हाफ, इसका मतलब एंगल आपका है प्रोजेक्शन का 60 डिग्री। नेक्स्ट देखो, एक गेंद को 30 डिग्री उन्नयन कोण पर we note वेग से अपन प्रक्षेपित करते हैं, तो कौन सा कथन इसमें सही है वो हमको पूछा जा रहा है। सिंपल एक का एक हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल है, sorry simple equation, a ball is projected with velocity v naught at an angle of elevation 30 degree, mark the correct statement. आपको करेक्ट स्टेटमेंट है वो चेक करना है। तो यहाँ सबसे पहले कह रहा है कि kinetic energy will be zero at the highest point, नहीं, काइनेटिक है तभी तो वो क्रॉस करता है उस पॉइंट को। Vertical component of momentum will be conserved, नहीं, मोमेंटम की बात है तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मोमेंटम का हो चाहे वेलोसिटी का वो कांस्टेंट रहता है। Horizontal component of momentum will be conserved, बिल्कुल ठीक है, तो ये इसका आंसर आपका आएगा। Gravitational potential energy will be minimum at the highest point, वहां तो मैक्सिमम होती है, टॉप पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी होती है मैक्सिमम, और ग्राउंड पे होती है उसकी मिनिमम। इसका राइट आंसर आपका 31 का थर्ड ही हो जाएगा। बढ़े आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a what at what point of projection projectile motion acceleration and velocity are perpendicular to each other. जैसे हम किसी प्रोजेक्टाइल को यहाँ थ्रो करते हैं इस तरह से, तो आप देखो इस पॉइंट पे इसका एक्सेलरेशन इस तरफ है, वेलोसिटी इस तरफ है, यहाँ इसकी एक्सेलरेशन नीचे और इसकी वेलोसिटी इस तरफ। टॉप पॉइंट पे अपन देखें तो इसका यू जो टॉप है या वी टॉप है वो आपका you x बन चुका है, और इस पॉइंट पे इसकी नेट एक्सेलरेशन आपका ए वाई है, वो जी है, जो कि आपस में किस एंगल पे है, 90 डिग्री पे है। तो टॉप पॉइंट वो पॉइंट है जहां पर इसकी नेट वेलोसिटी और एक्सेलरेशन आपस में म्यूचुअली 90 पे होते हैं। तो कहां पर है बेटा जी, उस बिंदु पे टॉप पॉइंट पे इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, a particle is projected with a velocity, इसको भी अपन नोट करके सॉल्व करते हैं, टाइम हमारा बच जाता है। देखो, a particle is projected with a velocity v so that its horizontal range is twice the greatest height attained. The horizontal range is, ये आपसे पूछा जा रहा है।
तो देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक कण को हम यू वेग से फेंक रहे हैं जिसके कारण इसका क्षैतिज परास है अधिकतम ऊंचाई का दो गुना है, r equal to two H. यहाँ आपको दे रखा है basically r equal to two H, ये आपको दिया हुआ है। और जब भी r और h के दे रखे हो रिलेशन, तो हमने सिखाया था आपको रतन चोर है, है ना, रतन चोर है, बेसिकली बना सकते हो। अब एक तो इसमें r की वैल्यू पुट करो, h की वैल्यू पुट करो, क्या लिखो देखो u square sine two theta upon कितना जी करेंगे, यहाँ h u square sine square theta upon आप यहाँ टू जी लिखेंगे, फॉर्मूला बनेगा, उसको सोल्व करके फिर आप निकालेंगे एंगल। जबकि हमारे लिए सबसे शॉर्ट क्या हो सकता है कि रतन चोर है, है ना, तो r tan theta equal to four h, r दे रखा है हमको कितना टू एच, आर हमको दे रखा है टू एच, तो आर को रखा है मैंने two h, tan equal to four h, h से एच कैंसिल, टू से इसको उड़ा दो, यहाँ पे कितना टू आ गया, तो टेन थीटा मेरे पास कितना टू आ गया ना। अब टेन बेटा होता है क्या, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो टेन यदि इसको बनाए परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो टू और वन कर दूं तो इसका हाइपोटेनस कितना आ जाए, कर्ण इसका क्या टू का स्क्वायर फोर का प्लस कितना वन का स्क्वायर वन, तो फोर प्लस वन उसका रूट कितना बेटा जो रूट फाइव आ गया, ये हमारे पास आ जाएगा। अब इससे हम साइन कोस टेन सब फाइंड कर सकते हैं। अब आपसे पूछा कि इस केस में इसकी रेंज कितनी है, तो रेंज का फॉर्मूला अपन ने पढ़ा था कितना दो, two u x u y upon g, two u x u y upon g, और उसी को बदलते हैं तो आता है two u square sine theta cos theta upon g. अब साइन कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस दो अपॉन रूट पांच, और कोस कितना बेस अपॉन this, तो वन अपॉन रूट पांच। तो देखिए two u square upon g तो पड़ा है मेरे पास, यू को मैंने वी कर दिया। अब हमारे पास जो कितनी है टू अपॉन जी पड़ा है, वी स्क्वायर भी ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। अब हमको लिखना है साइन और कोस की वैल्यू, साइन कितना two upon root five, two upon root five into one upon root five, one upon root five, root five into root five कितना फाइव आ गया, टू इंटू कितना फोर, तो four v square upon five g, four v square upon five g इसका आंसर आ जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास है, बहुत ही इजीली आप आराम से इसका आंसर है वो फोर टिक कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा four v square upon five g. बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो देखिए किसी प्रक्षेपक की अधिकतम क्षैतिज परास 400 मीटर है, तो कब है 45 डिग्री के लिए, है ना। The maximum horizontal range of a projectile is 400 metre, ठीक है। इसके द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई कितनी है, तो उसी का पूछा तो जस्ट हाफ कर दो, तो 400 का आंसर कितना हो जाएगा बेटा जी, सॉरी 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 उसी का ना, तो उसका वन फोर्थ, यानी या बेसिकली भूल गए तो देखो कितना आसान है। अब देखो हमको केवल रेंज और ऊंचाई का रिलेशन देखना है ना, तो सिंपल आप इससे भी कर सकते हो इसको।
रतन चोर है, तो मैं इसको लिखूं देखो R tan theta is equal to four H. तो मैक्सिमम रेंज का मतलब है theta equal to forty five, theta को जैसे ही 45 करेंगे तो टेन फोर्टी फाइव कितना हो चुका है 1, तो R equal to four H, R हमारे पास है कितना 400, तो एच कितना फोर हंड्रेड अपॉन फोर, तो आपका आंसर आ चुका है 100 मीटर। कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आपका आंसर देखो आ गया। नेक्स्ट देखो, ये बहुत ही शानदार प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है और बहुत ईजी है वैसे। देखो ये कह रहा है if retardation produced by air resistance of projectile is 1/10 of acceleration due to gravity, the time to reach maximum height. अगर एयर का रिटार्डेशन जो है एक तरह से आपका विस्कस फोर्स मान लीजिएगा, वो कह रहा है कि g का 1/10 है, यानी g अपॉन टेन है, और ये हमेशा जो वेलोसिटी है या डायरेक्शन ऑफ मोशन उसके ठीक होता है अपोजिट। तो ये पूछा है कि अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में लगा समय कितना होगा। ये पूछा है the time to reach maximum height. तो मैक्सिमम हाइट का टाइम होता क्या है उसको अपन देखें तो टी हमारे पास होता है मैक्सिमम हाइट का, वो बेटा होता है you by जी, है ना, you by जी, और इसको मैं कर दूं you upon कितना A Y, A Y effective, A Y effective ये है। अब यू तो हम ले रहे हैं बेटा जी कांस्टेंट, उस केस में टी आपका Only ए वाई के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो देखो ए आर ये आपका रेजिस्टेंस है ना, वो कितना है जी का वन बाई टेन है, तो जी इंटू वन अपॉन टेन मैंने करा तो मेरे पास आ जाएगा कितना, देखो ये मेरे पास ए आर आ गया। अब एक काम की बात समझना, जब किसी बॉडी को अपन ऊपर की तरफ थ्रो कर रहे हैं तो उसका जी तो डाउनवर्ड होता है, अब इसकी मोशन ऊपर है तो रिटार्डेशन भी नीचे होगा, तो भी जी बाई टेन आ गया। तो अब देखो नेट इसका जो एक्सेलरेशन है डाउनवर्ड, दोनों को अपन जोड़ दें, G plus G by ten, one plus one by ten, तो टेन प्लस वन अपॉन टेन यानी आपका हो गया ग्यारह जी अपॉन टेन। तो इसका ए वाई बनेगा ग्यारह जी, ग्यारह अपॉन दस इंटू जी है ना, सॉरी सॉरी ग्यारह अपॉन टेन इंटू जी बन गया। ये ए वाई है, इसी से इसको रिटार्ड होना है, इसमें टाइम आपको फाइंड करना है। अब मैंने यहां से कहा टी आपका है वन अपॉन ए वाई के प्रोपोर्शनल, तो T proportional one upon A Y है, तो लिखिए इसको टी डैश अपॉन टी, यानी पहले जब रेजिस्टेंस नहीं था तो जी था, है ना, ए वाई कितना मेरे पास जी था, पर ए वाई डैश कितना ग्यारह जी अपॉन टेन है। तो अब इसको इनवर्स के रूप में अपन लिखते हैं, तो T dash upon T equal to आपका बन गया A Y upon A Y dash, A Y कितना बेटा जी, ए वाई डैश कितना मेरे पास ग्यारह अपॉन दस इंटू जी। ओके, अब जी से जी आपका कैंसिल हो गया तो दस अपॉन ग्यारह आ जाएगा। अब इसमें टी डैश निकालना है तो दस अपॉन ग्यारह इंटू मैंने, अब देखो मैंने यहाँ पे टी को सौ मान लिया, इनिशियल टी को मैं सौ मान लेता हूँ। अब इसको सोल्व करता हूँ तो ये हजार बटा ग्यारह आ गया। इसको अपन सोल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेट 90.9090 के आसपास ये वैल्यू आपको मिलने वाली है, 90.90। अब देखो पहले हमने इसको कितना माना था, देखो पहले हमने कितना माना इसको 100 माना था, अब ये हो गया 90.9, तो कितना कम हुआ, कम तो हुआ, डिक्रीज हुआ ना, कितना हो गया आप देखिए 90.9 और इसको अपन 100 से डिफरेंस करते हैं तो 100 माइनस कितना 90.9, तो अप्रोक्स 9% डिक्रीमेंट हुआ है।
अप्रोक्सीमेट कितना 9% आपका डिक्रीमेंट हो जाएगा। तो ये इसका आपका आंसर बन जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगले में ये है एक कण v equal to k y i k plus x j, ये पीछे इको में दिया हुआ था क्वेश्चन, बिल्कुल आप आराम से इससे v x v y check करते इसको आप सॉल्व कर सकते हो। तो देखते हैं कुछ क्वेश्चन साथ ही डिस्कस करते हैं। देखो तो देखिए इसमें क्वेश्चन अगला, a particle is moving with velocity v equal to k y i k plus x j k, where k is a constant, the general equation of path is। तो हमको इसकी सामान्य इक्वेशन है वो पूछी जा रही है, v दे रखा है, पर यहाँ इंपॉर्टेंट ये कि i जो है वो j y के कंपोनेंट में है, y की टर्म्स में, और j आपका x के टर्म्स में है, ये आपको ध्यान देना है। और जो ट्रेजेक्टरी ऑफ प्रोजेक्टाइल पर निकालते हैं वहां पर कभी t नहीं आना चाहिए, तो t को हम उड़ाते हैं, t जब भी है उसको अपन वहां से हटाते हैं। तो देखो एक्चुअली इसको अपन लिखें v equal to v x i cap और v y j cap. तो we x हमारे पास कितना है के वाई, और वी वाई कितना है मेरे पास के एक्स। तो देखो you x मान लीजिएगा तो मेरे पास है d x upon d t होता है ना इसका फॉर्मूला, और इसकी वैल्यू हमारे पास है कितना, तो के वाई। यदि अपन यू वाई लिखें तो कितना d y by d t, वो कितना हो जाएगा आपका के एक्स। ये मेरे पास इसकी गिवन से मैंने वैल्यू ले ली। अब देखो टू बाई वन कर दूं, इसमें इसका भाग देता हूं, टू से वन से अपन टू को वन से अपन डिवाइड करें तो देखो इस केस में डी टी से डी टी आपका कैंसिल हो जाएगा और डी वाई अपॉन कितना डी एक्स हो जाएगा, और यहाँ के से के कैंसिल आपका एक्स अपॉन वाई आ गया। अब वाई के टर्म्स को अलग कर दें, एक्स को अपन अलग कर लें, तो y d y equal to हो गया एक्स डी एक्स। इसका अपन करते हैं दोनों साइड में इंटीग्रेशन, तो कितना y square upon two equal to हो गया x square by two plus ये आपका कांस्टेंट। अब इसमें देखो अगर मैं इस पूरी इक्वेशन को यहीं पर यहीं पर अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो टू से मल्टीप्लाई करने पर ये से कैंसिल, ये कैंसिल, आपका ये बन गया टू सी, टू सी एक नया कांस्टेंट आपका बन सकता है। तो क्या लिखते हैं y square equal to x square plus नया कांस्टेंट, तो आपका आंसर क्या बनेगा y square equal to x square plus constant. आराम से आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि when an object is shoot from the bottom of a long smooth inclined plane kept at an angle of 6 degree with the horizontal, it can travel a distance x1 from the plane, but when the inclination is decreased to 30 degree and the same object the shot with the same velocity, it can, velocity यहाँ पे कांस्टेंट है और केवल x1 x2 की वैल्यू आपको पूछ जा रहे हैं। तो x1 x का फॉर्मूला आपका बेसिकली होता है u square upon two a y, यानी जो इंक्लाइंड प्लेन है उसका ठीक 90 पे कौन सा कंपोनेंट वो आपको यहाँ यूज करना होता है। तो x1 कितना यू स्क्वायर अपॉन ये हो गया टू जी साइन सिक्सटी, पहले में एंगल कितना आपका 60 है, दूसरे में कितना आपका थर्टी डिग्री का है, इसको अपन यहाँ डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर है वन अपॉन रूट थ्री आ जाएगा। ये बेसिक क्वेश्चन है बिल्कुल, और इसको कर लेना भाई, ठीक है। बढ़ते हैं आगे देखो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Figure shows four paths for a kicked football, ignoring the effect of air on the flight. Rank the path according to the initial horizontal velocity component highest first. यानी आपको इसमें दे रखा है कि ये आपका दे रखा है चार हमारे पास प्रोजेक्टाइल हैं, एयर का कोई फ्रिक्शन नहीं है, उसको जीरो एज्यूम करना है और ये इस पाथ को देख करके हमको बताना है कि जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ऑफ कंपोनेंट है यानी वेग का जो क्षैतिज घटक है उसको हमें ऑर्डर से बताना है। और कैसे दिखना है, देखो हाईएस्ट फर्स्ट, सबसे पहले अपने को अधिकतम वेलोसिटी है उसको पहले लिखना है। तो अधिकतम से आरंभ करते हुए सबसे पहले अधिकतम कौन सा है, उसके बाद कम घटते ऑर्डर में अपने को देखना है। तो जो डायग्राम दे रखा है हमको चार प्रोजेक्टाइल का, उसको अपन देखेंगे ना, तो सोचें यहाँ देखो सभी की एच मैक्सिमम बराबर है, जो आपको दिख रहा है सबकी एच मैक्सिमम बराबर है। और रेंज की बात करता हूं तो फोर्थ वाले की रेंज सबसे ज्यादा है, ये आपको दिख रहा है, विजुअल है इसमें। तो देखने से हमको क्या मिल रहा है कि एच सबकी बराबर है और रेंज है फोर की सबसे ज्यादा है और वन की सबसे कम है। अब देखो एच जब बराबर है तो एच हम लिखते हैं एच इक्वल होता है U U U Y square upon two G होता है ना। अब देखो यहाँ टू जी कांस्टेंट है, एच हम देखें तो जब एच सबकी बराबर है, ध्यान दो कि अब एच यू वाई के ही तो स्क्वायर पे प्रोपोर्शनल है ना भाई, एच यू वाई स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है। तो जब एच सबकी बराबर है तो डेफिनेट है यू वाई सबका बराबर है। सबसे पहले एच के सेम होने पर आप ये तय कर पाएंगे कि यू वाई सभी के सभी जो प्रोजेक्टाइल हैं उन सबके वर्टिकल कंपोनेंट आपस में बराबर है, यू वाई कांस्टेंट हो गया। अब रेंज अपन देखें तो आर है फोर की सबसे बड़ी है, तो रेंज का फॉर्मूला क्या होता है देखो, होता है R equal to U X U Y upon G होता है। अब देखो टू कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, यू वाई कांस्टेंट है, तो आर किसके प्रोपोर्शनल है, यू एक्स के। इसका मतलब जिसकी रेंज ज्यादा है उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी भी सबसे ज्यादा है। तो यू एक्स आर के प्रोपोर्शनल है, यू एक्स आपका आर के प्रोपोर्शनल हो गया। इसका मतलब जिसकी आर बड़ी है उसका यू बड़ा है। तो देखो सबसे बड़ी आर है किसकी, फोर की, फिर थ्री की, टू की, वन की। तो इसलिए यू एक्स सबसे बड़ा किसका आएगा, फोर का, फिर कम किसका, थ्री का, फिर टू का और वन का। तो हमको घटते हुए ऑर्डर में लिखना है, तो फोर थ्री टू इसका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल देखो एच बराबर है, रेंज इसकी बड़ी है और रेंज इसकी प्रोपोर्शनल होगी, सीधा कुछ भी लिखने की आवश्यकता नहीं है, आराम से इस क्वेश्चन को आप टैकल कर सकते हो। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि एयर रेजिस्टेंस को अपन मान रहे नेग्लिजिबल, सॉरी सॉरी अगला क्वेश्चन अलग है। The path of a projectile in the absence of air drag is shown in the figure by dotted line. जो डॉटेड लाइन दे रखी है अपने को, ये डॉटेड वाली, ये है एयर फ्रिक्शन के इग्नोर करने पर है।
अब कह रहा है if the air resistance is not ignored then which of the path shown in the figure is appropriate for the projectile. जब एयर के फ्रिक्शन को अपन काउंटर करेंगे, उसको काउंट करेंगे, उस केस में एच रेंज सब कुछ आपकी डिक्रीज हो जाएंगी। तो देखो इससे ए और बी दोनों की रेंज यहाँ पे घटी हुई है, पर देखो जो ए है उसकी देखो आपको एस बड़ी भी दिख रही है ना, वो पॉसिबल नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बेसिक देखने से आप इसको टिक कर सकते हो, इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कि एच हाइट से किसी मकान की छत पे को खड़ा व्यक्ति है, वो किसी पार्टिकल को एक तो नीचे थ्रो कर रहा है और एक हॉरिजॉन्टल थ्रो कर रहा है, तो कौन सी कंडीशन में स्पीड है वो नीचे क्या होगी, आपको रेशियो पूछा है। A man standing on the roof of a house of height h throws one particle vertically downward and another particle horizontally with the same speed u. The ratio of their velocities when they reach the earth surface will be. Earth की सरफेस पर उनकी स्पीड कितनी है वो अपने को बतानी है। देखो तो मान लीजिए एक बॉडी को अपन ने यहाँ पर u से नीचे थ्रो किया और ये h हाइट क्रॉस करते हुए नीचे स्ट्राइक करेगी, तो यहाँ इसकी स्पीड कितनी है, v इक्वल टू ये आपका है only u square plus two g h का रूट। ये तो अपन करते हैं, मैंने ओनली सेकंड इक्वेशन लगाई है डाउनवर्ड फॉर्म में। दूसरे केस में देखो यहाँ पे अपन फेंक रहे हैं इसको हॉरिजॉन्टली, you x तो हमारे पास u है, बट यहाँ पे यू वाई कितना है जीरो, you x यानी u cos 90, cos 90 आपका जीरो होता है। अब देखो यहाँ पे इसको अपन यूज करते हैं तो ये भी एच हाइट क्रॉस करते हुए, एच हाइट क्रॉस करते हुए अगर यहाँ स्ट्राइक करेगा तो इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, एक आपका we x, एक इसका है वी वाई। We x तो कांस्टेंट आपका यू रहना है और वी वाई हमारे पास कितना हो जाएगा, देखो वी वाई हम लोग लिखें तो कितना रूट टू जी एच। अब इसका we x हमारे पास u है, यू वाई वी वाई मेरे पास कितना रूट टू जी एच है, एच हाइट के बाद अपन ज्ञात करते ही हैं, आपको निकालना है इसका नेट वेलोसिटी। तो v इक्वल टू हम लिखें देखो यू आई के माइनस कर दूं, इसको प्लस कर दूं, माइनस का टू जी एच का रूट इंटू कितना जे के, और इन दोनों को फिर दोनों आपस में 90 पे हैं, इसका स्क्वायर करके अपन सम करके रूट करेंगे तो आपकी ये वेलोसिटी आ जाएगी v equal to u square plus two g h का रूट आएगा। इसका मतलब इसका आंसर कितना आएगा, वन रेशियो वन आ जाएगा। तो देखिए इसका आंसर आपका वन रेशियो वन। और वैसे भी देखो आप ये भी जानते हैं कि अगर मैं यू स्पीड से किसी बॉडी को थ्रो कर रहा हूं और यू से हॉरिजॉन्टल थ्रो कर रहा हूं तो जो उसकी मैकेनिकल एनर्जी है सेम हाइट पे है, तो एच उसकी बराबर है, उसकी भी एच बराबर है, तो उसके पास काइनेटिक प्लस पोटेंशियल दोनों बराबर हैं। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी भी अप्लाई करेंगे तो हम जानते हैं कि हर पॉइंट पे सेम डिस्टेंस पे हमेशा सेम हाइट पे, सेम हाइट पे हमेशा अगर पार्टिकल सेम मास के हैं और सेम वेलोसिटी से आपने हॉरिजॉन्टल या आपने डाउनवर्ड थ्रो करा है तो सेम हाइट पे हमेशा उनकी मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट बनी रहेगी। तो आपसे मैकेनिकल का यहाँ और मैकेनिकल का यहाँ वेलोसिटी से रिलेशन होता है, तो आप आराम से इसका रेशियो है three ratio one, sorry one ratio one इसका कर सकते हैं। ठीक है भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन है a ball of mass small m is thrown vertically upward.
तो थीटा वन हो गया 90 degree. Another ball of mass 2m is thrown at an angle of 30 uh, theta degree with the vertical, तो वर्टिकल से थीटा, तो हॉरिजॉन्टल से कितना है? 91 थीटा, तो थीटा टू कितना हमारे पास 90 थीटा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Both of them stay in air for same period of time, दोनों सेम टाइम के लिए एयर में रहते हैं, इसका मतलब टाइम ऑफ फ्लाइट सेम है। तो देखो टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता है, टी होता है two U Y by G, T होता है two U by G, two G constant है तो यू वाई, अब देखो टाइम दोनों का सेम है तो यू वाई कांस्टेंट हो जाएगा, भी टी कांस्टेंट है, टी बराबर है तो यू वाई भी कांस्टेंट, इसका मतलब यू वाई दोनों का सेम हो गया। अब आपसे पूछा कि इन दोनों केसेज में दोनों द्वारा जो प्राप्त ऊंचाई या हाइट अटेंड बाय बोथ, उनका रेशियो पूछा है। तो हाइट होता है तो एच होता है U square U Y square upon two G होता है, तो टू जी तो कांस्टेंट है ना, तो एच यहाँ पर U Y square, U Y के स्क्वायर पे तो डिपेंड कर रहा है। जब बेटे जी यू वाई कांस्टेंट है तो एच भी सेम ही आएगी, तो इसका आंसर भी आपका वन रेशियो वन आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो अगला क्वेश्चन है कि a body of mass small m is projected at an angle of 45 degree with the horizontal. If air resistance is negligible then total change in momentum when it strike the ground is. आपने यहां से बॉडी को थ्रो किया है और ये स्ट्राइक करेगा इस पॉइंट पे, तो आपसे पूछा कि इस दौरान मोमेंटम में कितना चेंज है। तो देखो अगर मैं यहां से इसको थ्रो करता हूं, इसका मास कितना स्मॉल एम है, इसकी वेलोसिटी मैं यू मान लेता हूं, इसके अपन करते हैं कंपोनेंट, तो यू कोस और यू साइन. इस पॉइंट पे आने पर क्योंकि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यहाँ पे अप्लाई होगा, तो जो इसकी वेलोसिटी यहाँ ड्यूरिंग थी प्रोजेक्शन वो थी आपकी ड्यूरिंग स्ट्राइक होगी। अब यू इसका एंगल ऑफ जो आपका प्रोजेक्शन है या आपका एंगल ऑफ स्ट्राइक बनेगा, हॉरिजॉन्टल साथ में थीटा बनेगा, इसका अपन करें कंपोनेंट, तो यू कोस और ये बन गया आपका यू साइन थीटा बन गया। अब देखो यदि हम बात करते हैं इसका हॉरिजॉन्टल मोमेंटम, वो तो कांस्टेंट है, जब कांस्टेंट है तो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये आपका एम यू कोस, ये भी एम यू कोस, बाद का पहले का दोनों बराबर हैं, सेम डायरेक्शन में है, चेंज कितना जीरो आएगा। पर देखो इसका टक्कर के बाद तो कैसा है एम यू साइन, और ये आपका एम यू साइन ठीक अपोजिट है, इसका अपन निकालते हैं डिफरेंस, तो कितना इसमें से इसको उठाऊंगा तो जस्ट आपका आ जाएगा delta P equal to two M U sine theta. अब देखिएगा two M U sine theta, theta हमारे पास है 45 डिग्री, तो two M U upon one by root two, तो ये हो गया देखो two M U into one by root two, इसको रूट टू से मल्टीप्लाई, रूट टू से अपन डिवाइड करेंगे, ये आपका कैंसिल हो गया, तो two root two M U, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट ओनली बेसिक आपका क्वेश्चन है, तो इसको भी हम नोट करके लिखते हैं, टाइम हमारा बचेगा।
A cannon on a level plane is aimed at an angle theta degree above the horizontal and a shell is fired with a muzzle velocity v naught towards a vertical cliff a distance d away. Then the height from the bottom at which the shell strike the side wall of the cliff is. Simple question है, एक तोप क्षैतिज तल पर रखी है, वो थीटा कोण बनाते हुए we not वेग से एक गोले को प्रक्षेपित करती है। तोप से डी दूरी पर एक ऊर्ध्वाधर चट्टान है, तल से कितनी ऊंचाई पर गोला चट्टान से टकराएगा? सिंपल क्वेश्चन क्या है, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ये कोई कैनन तोप है कोई, उसको थीटा एंगल पे अपन ने कर रखा है फिक्स, और we not speed से अपन कोई तोप है, कोई बुलेट है या सेल है, उसको अपन फायर कर रहे हैं। अब ये कर रहा है कि अगर यहां से डी दूरी पर और एक पहाड़ी है, कोई क्लिफ है, तो अब इसमें डी दूरी पर कितनी हाइट पे स्ट्राइक करेगी, किस हाइट पे स्ट्राइक करेगी, वो हमको यहाँ पर फाइंड करना है। तो ये बेसिकली आपकी ट्रेजेक्टरी ऑफ प्रोजेक्टाइल जो है उससे इजीली अपन कर सकते हैं। तो y इक्वल टू होता है ना x tan theta minus g x square upon two u x square होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर y तो आपसे पूछा है तो y तो y यूज कर देंगे, x हमारे पास कितना है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस इस वाले पॉइंट का, का तो x तो अपन d कर देंगे, तो d tan theta minus कितना हो गया, देखो जी x को हम कर देंगे d स्क्वायर अपॉन टू और we you x हम क्या लिखें, we x, तो देखो we not इसका है नेट वेलोसिटी, तो हम लिखें इसका you you x, तो कितना we not cos theta, तो हम इसको लिख दें you x को we not cos उसका स्क्वायर कर दिया, v naught square cos square theta, तो आपका आंसर कितना देखो y is equal to d tan theta minus g d square upon two v naught square cos square theta. Basic only question है, उसको आपको यहाँ पर काम में लेना है और इससे इसका आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, ये थर्ड। बढ़े आगे, तो देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बहुत प्यारा है। ये कह रहा है एक गेंद किसी खिलाड़ी द्वारा फेंकने पर दूसरे खिलाड़ी तक दो सेकंड में पहुंचती है। कोई गेंद अपन ने थ्रो करी और दूसरे किसी प्लेयर के पास वो टू सेकंड में रीच हो रही है, पहुंच रही है। तो आपसे पूछा है कि तो प्रक्षेपण बिंदु के ऊपर गेंद द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई कितनी है, तो जो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन है उसके कंपेयर में हाइट उसकी कितनी है, एच मैक्सिमम कितनी आपसे पूछी गई है। तो आपको दे रखा है टी टाइम ऑफ फ्लाइट दे रखा है और एच मैक्सिमम आपसे पूछी है। तो अपन जानते हैं टी होता है two u y upon g और टी दे रखा है हमको दो सेकेंड, तो टी को अपन दो रखें, दो दो कट गया, ये किससे कैंसिल हो गया, तो यू वाई मेरे पास कितना जी आ गया। अब आपको पूछा है एच मैक्सिमम कितना होता है, u y square upon two g होता है, तो u y square u y u y हमने कितना फाइंड करा, जी है ना, तो देखो बेटा ये हो गया g square upon two g, एक जी से जी उड़ा दूं तो जी अपॉन दो, दस बटा दो कितना आ गया, पांच मीटर इसकी हाइट आपको मिल जाएगी। यदि जी नाइन पॉइंट एट अपन यूज करते तो फोर पॉइंट नाइन आती, वो इसमें ऑप्शन है नहीं, तो इसका आंसर अपन क्या टिक कर देंगे, थर्ड कर देंगे। ओके नेक्स्ट देखो, एक प्रक्षेप के अधिकतम क्षैतिज परास के लिए प्रक्षेपण कोण कितना होता है, 45 डिग्री बेसिक होता है। अगला क्वेश्चन देखो, एक प्रक्षेप्य की अधिकतम ऊंचाई और क्षैतिज परास आपस में बराबर है, यानी आपको बोला है आर इक्वल टू एच, तो ये पूछा कि एंगल ऑफ जो प्रोजेक्शन है वो कितना है, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपने पूछा है, तो अपन जानते हैं रतन चोर है, R tan theta equal to four H, तो आर हमारे पास कितनी है एच, और ये टेन थीटा इक्वल टू कितना हो गया फोर एच, एच से एच कैंसिल, तो टेन इक्वल टू फोर, तो theta equal to tan inverse four, tan inverse four, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्या देख लो गलती ना हो जाए। अधिकतम ऊंचाई एक क्षैतिज परास के बराबर आर इक्वल टू एच है, आर को हमने एच पुट कर दिया या आर को एच को आर कर दो, कोई इश्यू नहीं, कर देंगे आपस में, तो टेन थीटा फोर, तो थीटा कितना टेन इनवर्स फोर, बिल्कुल इसका आंसर आपका सेकंड ही आएगा। नेक्स्ट देखिए, क्षैतिज से 45 डिग्री पर फेंकी किसी वस्तु के लिए ऊंचाई एच और रेंज जानते हैं, वही रतन चोर है, R tan theta equal to वापिस वही four H, tan forty five one हो गया, तो आर इक्वल टू कौन सा फोर एच, ये लो भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, three particles A B C are thrown from the top of a tower with the same speed, A is thrown up, B is thrown down and C is thrown horizontally. They hit the ground with speed V A, V B and V C respectively. तो क्वेश्चन तो क्या है, मान लो हमारे पास ही कोई एच हाइट का कोई एक टावर है, ठीक है, और हम यहाँ से टॉप ऑफ टावर से, इसके टॉप ऑफ टावर से ए बी सी तीन मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है, स्टोन है, उनको अपन थ्रो कर रहे हैं, एक you speed से अपवर्ड, एक यू से डाउनवर्ड, एक यू से हॉरिजॉन्टली। हमने अभी ये केस पढ़ा था कि इस वाले केस में यहाँ से यहाँ इसकी स्पीड कितनी होनी है और इसमें इसकी यहाँ इसकी स्पीड कितनी है, यहाँ इसकी स्पीड, यहाँ अपने फाइंड की थी U square plus root two G H, इसकी भी U square upon two G H आएगा। अब यहाँ भी देखोगे तो जब ये वापस टॉप पे जाएगा इसकी स्पीड जीरो, वापस इसकी कितनी आएंगी यू आएगी, और यहाँ पर इसकी स्पीड वापस कितनी आएगी U square plus two G H का रूट। तो यहाँ देखोगे आप तीनों केसेस में, तीनों केसेस में स्ट्राइक के समय इसकी स्पीड आपस में बराबर आएंगी, पर कंडीशन है एयर रेजिस्टेंस आपका जीरो होना चाहिए, वो लिखा नहीं है, तो उस केस में आपका आंसर आपका फर्स्ट ही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें आपको दे रखा है two trains are moving eastward with velocities 10 meter per second and 15 meter per second on a parallel tracks. Calculate the relative velocity of slow train with respect to the fast train. Question बहुत सिंपल है, इसमें पूछा है कि स्लो का फास्ट के रेस्पेक्ट में निकालना है, तो स्लो का फास्ट के रेस्पेक्ट में निकालें तो V slow minus V fast. अब दोनों कैसे मूव कर रही हैं, दोनों ईस्ट की तरफ मूव कर रही हैं, तो हम कौन सा यूज करेंगे कंपोनेंट, आई वाला अपन यूज कर लेंगे डायरेक्शन के लिए। तो देखो स्लो की स्पीड कितनी है 10, और किस तरफ आई, तो 10 आई के माइनस, ये फॉर्मूले का आपका माइनस है, ये अपन लिख दिया, और दोनों सेम डायरेक्शन मूव कर रही हैं, वो आपका 15 आई केप है। अब इसको सोल्व किया तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का 5 I cap, minus five metre per second, और यहाँ साइन दे रखे हैं, ये भी दे रखा है, प्लस का भी है माइनस का भी है, तो हम आंसर कौन सा टिक कर देंगे इसका बेटा जी, माइनस का 5 मीटर पर सेकेंड। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Two railway tracks are parallel to the north south direction. Train A is moving with a speed of 40 meter per second from north to south. दो ट्रेन है, एक ट्रेन है दो नॉर्थ या साउथ, तो पहले ट्रेन नॉर्थ से साउथ मूव कर रही है, उसकी स्पीड हमारे को दे रखा है 40 metre per second. While train B is moving with a speed 30 meter per second from south to north, ये साउथ से नॉर्थ मूव कर रहा है, तो इसको अपन यूज करते हैं नेगेटिव डायरेक्शन, इसको अपन करते हैं पॉजिटिव। ओके, तो अब आपसे पूछा ये है find the relative velocity of ground with respect to A. Relative velocity of ground with respect to A, ground की आपको पूछी ए के रेस्पेक्ट में, तो वीजी माइनस का वी ए करेंगे, वीजी ग्राउंड तो रेस्ट में जीरो, माइनस कितना वी ए। अब बेटा वी ए है कितना, वी ए आपका है माइनस का 45 डाउनवर्ड है, तो माइनस माइनस आपका हो चुका है प्लस का 40 मीटर पर सेकेंड, प्लस का 40 मीटर पर सेकेंड, तो प्लस 40 मीटर पर सेकेंड इसका राइट आंसर है वो आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो अगला क्वेश्चन है कि टू डी मोशन में एक पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर दे रखा है अपने को ये, तो टी यहाँ पे सेकंड में है, आर है मीटर में, तो आपसे पूछा है at t equal to one second जो पार्टिकल है उसकी जो डायरेक्शन जो है वो एक्स अक्ष से कितना एंगल बनाएगी, तो वो तो हम किसका एंगल बना पाएंगे, वो हम फाइंड करेंगे वेलोसिटी जहां है ना, वेलोसिटी वो एक्स अक्ष से कितना एंगल बनाती है वो आपको फाइंड करना है। तो देखो v equal to होता है d r by d t, तो हम इसमें आर का करते हैं टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, तो देखिए फोर टी का हो गया फोर और फोर टी स्क्वायर का हो चुका आपका एट टी जे के, पर पूछा t equal to one second पे, तो जैसे अपन टी को वन पुट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी आती है four i k plus eight j k. अब इससे अपन निकालते हैं टेन थीटा, तो वो होता है coefficient of j upon coefficient of i, तो जे का कोफिशिएंट कितना है eight upon four, eight upon four कितना टू आ गया, तो थीटा हमारे पास है टेन इनवर्स टू, थीटा हमारे पास है टेन इनवर्स टू, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, a particle starts from origin at equal to zero with velocity of two i cap, देखो टू आई कैप है, इसका वर्टिकल कंपोनेंट नहीं दे रखा है, and moves in x y plane under a constant acceleration three i cap two j cap, ये आपका हो गया ए एक्स और ये आपका हो गया a y. What is x coordinate of the particle where its y coordinate is 16 metre. जिस समय इसका y कोऑर्डिनेट 16 मीटर है तो x कितना वो आपसे पूछा गया है। तो एक बात तो ये कि जब a इसका कांस्टेंट है तो हम यहाँ पर इक्वेशन ऑफ मोशन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिएगा y की हम बात करते हैं तो y होता है क्या है, u y t plus half a y t square. अब y हमको दे रखा है कितना 16 मीटर, u y कितना देखो x तो दे रखा है बेटा, पर u y कितना जीरो है, तो आप इसका u y लिखते हैं जीरो, तो ये आपका पोर्शन खत्म हो चुका, तो प्लस हाफ, अब देखिए हाफ इंटू ए वाई बेटा कितना है, ए एक्स तो मेरे पास थ्री है, ए वाई कितना मेरे पास है टू, तो क्या लिखें देखो ये हो गया हाफ और ए वाई कितना आपके पास टू इंटू टी स्क्वायर, ये टू से टू आपका कैंसिल होगा, टी स्क्वायर कितना मेरे पास है सिक्सटीन, तो टी कितना रूट ऑफ सिक्सटीन का मतलब हो गया टी बराबर ये है चार सेकेंड। अब इस चार सेकेंड के इंस्टेंट पर एक्स कितना वो आपको निकालना है, तो अगेन आप निकाल दो एक्स डायरेक्शन में इसका डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन। तो x कितना u x t plus half a x t square, u x मेरे पास कितना, देखो you x हमारे पास है बेटा जी कितना दो, तो दो इंटू टी कितना चार, तो इंटू चार हो जाएगा, प्लस हाफ ए वाई कितना है थ्री, तो half a y into three, और टी कितना था फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, इसको फोर इंटू कितना हुआ एट, इसको उड़ाएं इससे कितना हुआ देखो एट, एट इंटू थ्री कितना हो गया twenty four, eight plus twenty four आपका थर्टी टू, इसका आंसर आ जाएगा। इसका अगला क्वेश्चन बहुत बेसिक है फिफ्टी थ्री, वो आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आप खुद ही कर लेंगे उसको भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटे, क्वेश्चन है a swimmer can swim in still water at a rate four kilometre per hour. If he swims in a river flowing at three kilometre per hour and keeps his direction with respect to water, इसका मतलब वाटर के रेस्ट में होने पर ये थ्री किलोमीटर पर आवर से मूव करना चाह रहा है, perpendicular to the current, find his velocity with respect to the ground. Hindi में देखें, एक स्थिर तैराक पानी में फोर किलोमीटर पर आवर की चाल से तैर सकता है। यदि वह थ्री किलोमीटर पर आवर की चाल से बहती नदी को बहाव के लंबो तैरते हुए, यहाँ एक छोटा सा करेक्शन है, यहाँ आपको देखना है जल के सापेक्ष, ठीक है, तैरते हुए पार करता है तो तैराक का धरातल के सापेक्ष वेग क्या होगा, ये हमको फाइंड करना है। इसमें ऑप्शन एक्चुअली थोड़े से गलत हो गए थे, उनको सही किया है। तो ऑप्शन हमारे हैं वन किलोमीटर पर आवर, दूसरा है टू किलोमीटर पर आवर, और थर्ड आपका फोर किलोमीटर पर आवर, और फिफ्थ है फाइव किलोमीटर पर आवर। ये इस तरह से हमारा क्वेश्चन है। तो आप देखें यहाँ रिवर जो है वो फ्लो हो रही है थ्री किलोमीटर पर आवर से। सेकंड, ये इसको जो रिवर का फ्लो है उसकी ठीक नाइन्टी पे रहते हुए क्रॉस करना चाहता है। उस कंडीशन में हमको पूछा है कि तैराक का धरातल के सापेक्ष वेग क्या है, हमको दिया हुआ क्या था वो आप देखें। तो जैसे इसको मैं यहाँ लिखूं velocity of velocity of man with respect to river, तो वो हम कैसे फाइंड करते हैं, velocity of man minus velocity of river. अब आपको ये मालूम है कि ये जो वेलोसिटी हम लोग लिखते हैं ये तो रिवर के रेस्पेक्ट में है, बट ये वेलोसिटी आपको मालूम है ये ग्राउंड के रेस्पेक्ट में होता है। और हमसे पूछा क्या तैराक का जो स्विमर है, ठीक है, जो स्विमर है उसका हमको ग्राउंड के रेस्पेक्ट में पूछा है, तो हमको तो फाइंड करना देखो साहब मैन का ग्राउंड के रेस्पेक्ट में या स्विमर का ग्राउंड के रेस्पेक्ट में। तो इसको अपन लिखें तो देखो हमारे पास आ गया v velocity of man with respect to ground, या अपन कहते हैं स्विमर का ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, तो इससे माइनस को अपन प्लस कर देंगे तो देखो वी एम आर प्लस हो जाएगा वी आर जी. ये वेलोसिटी हमको दी दे रखी है, तो वी एम आर हमारे पास कितना है, मैन का देखो रिवर के रेस्पेक्ट में आपको दे रखा है फोर, तो इसको अपन लिखें फोर जे के कर देता हूँ, प्लस वी, ये आपका है रिवर का ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, वो आपको दे रखा है थ्री किलोमीटर पर आवर, तो इसको अपन लिखें थ्री आई के और इसका अपन मोड लेंगे तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन और सिक्सटीन प्लस नाइन हो गया आपका ट्वेंटी फाइव और रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव आप जानते हैं फाइव किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगा हमारा धरातल के यानी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में इसका स्पीड। ठीक है, तो इसका आंसर आप कर देंगे फोर्थ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर। क्वेश्चन है, a football is kicked at a speed of 28 meter per second in a direction 30 degree above the horizontal. Its speed 1.5 second later is। तो आपसे पूछा है कि अगर हम किसी फुटबॉल को 28 मीटर पर सेकंड की स्पीड से हॉरिजॉन्टल के साथ 30 डिग्री पे अपन उसको किक करते हैं तो 1.4 सेकंड के बाद उसकी स्पीड क्या है, यानी उसकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है, वो आपसे पूछा है। तो हम इसको तो दो तरह से देखो समझ सकते हैं। एक तो आप ये जानते हैं कि इसका टाइम ऑफ फ्लाइट अपन निकालते हैं तो हमारे पास कितना two u sine upon g आएगा। तो देखिए टू हमारे पास हो गया, यू हमारे पास है ट्वेंटी एट, साइन थर्टी आपका वन बाई टू हो जाएगा। टू से हम इसको टू कर दें कैंसिल, ठीक है, और ट्वेंटी एट अपॉन टेन हो गया हमारा टू पॉइंट एट सेकेंड। तो टू पॉइंट एट एक तरह से हो गया हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट। तो अब देखिए इसका मैं अगर टॉप यानी ग्राउंड टू टॉप और टॉप टू ग्राउंड का टाइम लेते हैं तो इसका जैसे टॉप अगर उसमें ग्राउंड टू टॉप अगर टाइम लेता हूं तो वो हमारे पास कितना होगा, टोटल टाइम का हाफ हो जाएगा टी बाई टू यानी वन पॉइंट फोर सेकेंड। तो आपको पूछा कब है कि वन पॉइंट फोर सेकेंड बाद उसकी स्पीड कितनी है, तो आप जानते हैं वन पॉइंट फोर सेकेंड एक्चुअली है क्या, टॉप पे पहुंचने का समय है, और उस समय इसके पास only horizontal component of velocity ही रहता है। और उसको अपन यहाँ देखते हैं तो हमारे पास देखो वी टॉप क्या हो जाएगा, वी टॉप हो जाएगा हमारा u cos theta i cap. तो u हमारे पास कितना है, वो तो है twenty eight into u cos, cos हमारे पास थर्टी, cos थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू, और ये लो साहब आई केप, इसको उड़ा दें इससे तो हो गया आपका fourteen into root three, fourteen into root three, और फोर्टीन को रूट थ्री से अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका अप्रॉक्स जो वैल्यू है वो twenty four point two metre per second है वो आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से इसको आप आराम से कर सकते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, a man is walking on a level road at a speed of three kilometre per hour. ठीक है, rain drops fall vertically with a speed of four kilometre per hour, find the velocity and direction of rain drops with respect to the man. Simple सा क्वेश्चन है, एक व्यक्ति समतल सड़क पर थ्री किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव कर रहा है, वर्षा की बूंदें ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ फोर किलोमीटर पर आवर के वेग से गिर रही हैं, तो वर्षा की बूंदों का व्यक्ति के सापेक्ष वेग, उसका परिमाण और दिशा हमको फाइंड करनी है। तो देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
आप देखें इसमें मान लीजिए कोई एक मैन है और मैन की स्पीड है, वेलोसिटी आपको दे रखा है V man that is 3 kilometre per hour. यदि राइट वर्ड को अपन मान लें यहाँ पे अलोंग आई कैप, तो इसको वेक्टर फॉर्म में अपन ऐसे लिख सकते हैं। साथ में देखो हमको दे रखा है रेन ड्रॉप्स जो है वर्टिकली डाउनवर्ड गिर रही हैं और इसका वैल्यू आपको दे रखा है 4 किलोमीटर पर आवर, और इसको डायरेक्शन के साथ लिखूं तो माइनस जे के अपन ले सकते हैं। ठीक है, अब देखो आपसे पूछा इसमें है कि velocity of rain with respect to man, तो ये हो गया आपका V R minus V M. Okay, तो वी आर हमारे पास कितना देखो 4, तो माइनस का 4 जे के फॉर्मूले का माइनस, और वी एम हमारे पास है 3 आई के। अगर हम बात करते हैं इसके मैग्नीट्यूड की, तो ये मैग्नीट्यूड इसका हो गया देखो 4 का स्क्वायर 16 प्लस 3 का स्क्वायर 9 9, तो 16 प्लस 9 ये हो गया आपका 25, जिसका रूट हो जाएगा 5, तो 5 किलोमीटर पर आवर ये है एक्चुअली रेन की मैन के रेस्पेक्ट में स्पीड। अब एंगल की बात करते हैं तो एंगल के लिए हमारे पास दो चॉइस हैं, या तो अपन निकालते हैं विद हॉरिजॉन्टल या निकालते हैं अपन विद वर्टिकल। तो अगर हम लोग यहाँ पे फाइंड करते हैं विद हॉरिजॉन्टल तो उसको अपन लिखें टेन अल्फा, तो वो तो हमारे पास हो जाएगा coefficient of J upon coefficient of I. तो मैं इसको लिखूँ माइनस का 4 अपॉन माइनस का 3, तो 4 अपॉन 3 अपन कह सकते हैं। यदि अपन निकालते हैं इसको विद रेस्पेक्ट टू वर्टिकल तो टेन बीटा हम लोग कर दें इसको, वो हो जाएगा कोफिशिएंट ऑफ, ये उसको उल्टा हो जाएगा माइनस का 3 अपॉन माइनस का 4, ये हो गया 3 बाई 4। तो अगर हम इसको निकालते हैं हॉरिजॉन्टल रेस्पेक्ट में तो टेन अल्फा मेरे पास 4 अपॉन 3 आएगा, और अगर हम इसको निकालते हैं विद रेस्पेक्ट टू वर्टिकल तो 3 बाई 4। अब अपन देखते हैं ऑप्शन किस तरह के हैं, उस पर अपन देखते हैं। देखो तो ऑप्शन में देखें, फर्स्ट है 10 किलोमीटर पर आवर, 10 ये तो होने नहीं देखो। थर्ड है 5 kilometre per hour tan inverse 3 by 4, 5 kilometre per hour tan inverse 1 by 2। अब यहाँ डायरेक्शन किसकी रेस्पेक्ट में हमको फाइंड करना वो मेंशन है नहीं, तो इसलिए आसानी से हम लोग इसमें थर्ड ऑप्शन है उसको टिक कर सकते हैं, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। A football is kicked at a speed of 28 meter per second in a direction 30 degree above the horizontal, its speed 1.5 second later. यानी हम अगर किसी बॉडी को 28 मीटर पर सेकंड के वेग से हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री पे अगर थ्रो करते हैं तो आपसे पूछा कि 1.4 सेकंड बाद इसका स्पीड कितना होगा, सॉरी हाँ इसकी स्पीड कितनी है वो आपसे पूछी गई है। तो एक तो ये आप इसका निकालो, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालो, वो कितना होता है two u sine theta upon g होता है, ठीक है। तो इसको अपन लिखें टू इंटू यू कितना हमारे पास है ट्वेंटी एट, साइन थीटा कितना वन बाई टू अपॉन कितना जी, टू से टू कट गया, तो आप देखें इसका वैल्यू हमारे पास कितना आ जाएगा वन पॉइंट, कुछ गड़बड़ हो गया देखो दोबारा लिखूं इसका time of flight two u sine theta, two u हमारे पास कितना है twenty eight, sine theta one by two upon g दस हो गया भाई, ठीक है। इसको इस उड़ा दूं तो टू पॉइंट एट अपॉन टेन, तो कितना two point so twenty eight upon ten, तो इसका टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है टू पॉइंट एट सेकेंड है। इसका मतलब टॉप तक जाने का समय कितना एक पॉइंट चार सेकंड है। तो वन पॉइंट फोर सेकंड पे उसकी पोजीशन कहां पर है, टॉप पॉइंट पर है। अब टॉप पॉइंट पे तो उसके पास Only स्पीड कौन सी है, हॉरिजॉन्टल स्पीड है। कितनी है हॉरिजॉन्टल स्पीड, यानी you cos theta ही है, और you cos का मतलब हो गया Only you cos theta ही हो गया। तो यू कितना twenty eight into root three by two, two से उड़ाए इसको कितना हुआ fourteen root two root three, और फोर्टीन रूट थ्री, फोर्टीन को वन पॉइंट सेवन थ्री टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका twenty four point six, twenty four point two metre per second इसका आंसर आपका आ जाता है, twenty four point two metre per second, twenty four, twenty two point six है ये, तो इसका राइट आंसर आपका फर्स्ट हो जाएगा। अगर मान लो ये मालूम नहीं है, ये अप्रोच आपके दिमाग में उस समय नहीं आती है, तो हमको पूछा है Only उस समय इसकी, यानी आपको पूछा है कि वन पॉइंट फोर सेकेंड पर इसकी स्पीड कितनी है, तो v होता है v x आई के प्लस कौन सा v y जे के, और we x तो कांस्टेंट है कितना you x ही है, you cos theta, और वी वाई कितना होता है, आप लगाते हैं फर्स्ट इक्वेशन कौन सी, यू वाई माइनस कितना ए वाई टी, तो you sine theta minus का जी टी बनता है। अब इसे वैल्यू पुट करोगे तो भी आंसर आपका ये आना है। देखो यू कितना ट्वेंटी एट, कोस कितना हो गया मेरे पास थर्टी, कोस थर्टी होता है root three by two I के, प्लस you again कितना ट्वेंटी एट, साइन थर्टी कितना वन बाई टू माइनस कितना जी टेन, टी हो गया वन पॉइंट फोर। अब इसको मल्टीप्लाई करो कितना फोर्टीन, इसको उड़ाओ इससे कितना हुआ फोर्टीन, फोर्टीन माइनस फोर्टीन कितना जीरो हो गया, तो बचा कौन सा ये वाला पोर्शन बच गया, तो आप देखिए फोर्टीन रूट थ्री आंसर वही आना है। ओके, ये क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक है। अगला क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन बेसिक है, आप खुद कर लेंगे, इसमें टाइम खराब करने की आवश्यकता नहीं है, देख लें बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग, तो देखो इसमें क्या पूछा है, A ball is thrown from a point on ground at different angles with the same speed of thirty meter per second and has the same range in two cases. जब सेम रेंज के लिए अपन थ्रो करते हैं तो अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा एंगल कितना 90 माइनस थीटा होता है। अब कह रहा है कि उस कंडीशन में अगर उनकी हाइट कितनी एच वन एच टू है तो H one plus H two का वैल्यू कितना होता है। तो ये वैसे H one plus H two होती है मैक्सिमम, जो एच होती है यूज कर अपॉन टू जी वो होता है। चलो फिर देख लेते हैं। तो एक ही गेंद को अपन अलग अलग और समान स्पीड से अपन थ्रो कर रहे हैं, तो एच वन तो कितनी देखो आ गई u square sine square theta upon two g, S two कितना उसका एंगल अब है कितना 90 माइनस का थीटा हो जाएगा ना सेम रेंज वाले में, तो you square मैं इसको लिखता हूं साइन स्क्वायर 90 माइनस का थीटा अपॉन टू जी, और साइन 90 माइनस थीटा होता है कोस थीटा, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, u square cos square theta upon two g. अब हम इन दोनों का कर दें sum h one plus h two, तो देखिएगा अगर h one plus h two मैं यहाँ से लिखता हूँ तो यहाँ u square upon two g आपका आ गया कॉमन, बचा कितना साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कोस स्क्वायर, ये हो गया वन, तो u square upon two g ये है h one plus h two का वैल्यू। अब बेटा जी यू स्क्वायर कितना है, यू मेरे पास थर्टी का स्क्वायर कितना लिखा हुआ nine hundred upon two into g हमको दे रखा है दस, दस इसको यूज कर लूं, ये से कैंसिल, नाइनटी अपॉन टू कितना आ गया फोर्टी फाइव मीटर, इसका राइट आंसर आ जाएगा। <clears throat> ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, if the time of flight of a projectile is doubled the maximum height attained will be, initial speed remains same. तो यहाँ इस वर्ड से थोड़ी सी कंफ्यूजन की स्थिति बन सकती है। क्वेश्चन था एक प्रक्षेप के उड्डयन काल को डबल किया जाता है तो इसके द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई क्या होगी, आरंभिक चाल समान होनी चाहिए। कोई इश्यू नहीं है, आपको टाइम ऑफ फ्लाइट डबल करना है। तो हम देखें तो टी होता है टू you by जी। अब टाइम ऑफ फ्लाइट किस पे डिपेंड कर रहा है, टू और जी तो कांस्टेंट आपके, तो टी हमारे पास यू वाई के प्रोपोर्शनल है। जब टी को डबल करना है तो जस्ट आपको यू वाई डबल करना पड़ेगा, तो यू वाई डैश कितना आपका टू यू वाई हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अब देखो जब आपने यू वाई को डबल कर दिया तो जो एच होती है मैक्सिमम वो क्या होती है, u y square upon two g. Again यहाँ देखो टू जी तो आपको कांस्टेंट है, तो एच फिर किस पे डिपेंड कर रहा है, यू वाई के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है। जब आपने यू वाई को डबल कर दिया तो हाइट कितनी हो जाएगी, फोर टाइम्स। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, पेन की आवश्यकता इसमें देखो नहीं पड़ेगी। <clears throat> नेक्स्ट देखो, ये गैलीलियो के अनुसार ये सेम रेंज के लिए अपन जानते हैं, तो एक तो एंगल कितना 45 प्लस थीटा और ये 45 प्लस थीटा, 45 प्लस थीटा और एक 40 माइनस का थीटा, दोनों पे सेम रेंज आती है बेटा जी। इसका आंसर आपका वन रेशियो वन होता है, इसमें कोई आवश्यकता नहीं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, सब बच्चे पढ़ते हैं इसको। अगला क्वेश्चन है, किसी प्रक्षेप की क्षैतिज परास इसकी अधिकतम ऊंचाई की फोर रूट थ्री टाइम्स है, तो इसकी प्रक्षेपण कोण का मान कितना है। The horizontal range of a projectile is four root three times its maximum height, तो आपसे पूछा है its angle of projection will be. यदि इसकी हॉरिजॉन्टल रेंज कैपिटल आर जो है वो इसकी एच की फोर इंटू रूट थ्री है, तो उस स्थिति में एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना वो आपको बताना है। तो हमने बार बार कहा आपको, ये तो बहुत सिखाया अच्छे से, तो आर है ना रतन चोर है, तो r tan theta equal to four h, तो आर हमको दे रखा है देखो four root three h into tan theta बराबर फोर एच, और इससे हम सॉल्व करेंगे तो एच से एच कैंसिल हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो गया, और ये मेरे पास टेन थीटा कितना वन अपॉन रूट थ्री आ गया, तो थीटा मेरे पास कितना तीस डिग्री, तीस डिग्री यहाँ पर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन हो जाएगा भाई। ठीक है, तो यहाँ तक आप देख लीजिए भाई। अब हम पहुंच चुके इसके बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन में। A projectile is projected with a speed u making an angle 2 theta with the horizontal, what is the speed when its direction of motion makes an angle theta with the horizontal. तो हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बनाता है वो हमसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन तो कैसे है कि जैसे मान लो ये कोई हॉरिजॉन्टल है, यहां से हम लोग टू थीटा एंगल पे you speed से किसी प्रोजेक्टाइल को थ्रो कर रहे हैं और इस तरह से इसका पाथ बनेगा। अब आपसे पूछा कि जिस समय जिस समय इसकी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल से थीटा रहेगी तब इसकी वेलोसिटी v कितनी है वो आपसे पूछी गई है। देखो बीच को बेसिक क्वेश्चन है, यहां से टू थीटा पे यू वेग से आप इसको थ्रो कर रहे हो, तो आपसे पूछा कि जिस समय ये इसका एंगल हॉरिजॉन्टल से थीटा रह जाता है उस समय उसकी वेलोसिटी कितनी है, उसकी स्पीड कितनी है, वो आपसे पूछी जा रही है। तो देखिएगा, अब हम ये जानते हैं कि इस पूरी कहानी में, इस पूरी प्रोसेस में हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो अगर इसका अपन यहां करते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो हमारे पास कितना आएगा, u cos two theta, और इसको ए पॉइंट पे ये है और बी पॉइंट पे अपन देखें तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी v cos theta. अब हम जानते हैं कि एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन, कोई फोर्स नहीं है, तो हम ये जानते हैं, बार बार कह रहे हैं कि इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो हम क्या लिखें देखो कि v cos theta is equal to u cos two theta. तो इससे हम सॉल्व करेंगे तो v हमारे पास आया u और ये cos two theta upon cos theta. अब हमको ये मालूम होना चाहिए कि cos टू थीटा जो है इसका वैल्यू क्या होता है। तो u cos टू थीटा की वैल्यू होती है basically cos square theta minus का sine square theta upon cos theta. अब ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ऑप्शन अभी मैच नहीं करते, यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार आपको आगे इसको और सॉल्व करना पड़ेगा। तो अगर मैं इस साइन स्क्वायर की वैल्यू, हम जानते हैं sine square plus cos square equal to one होता है, तो अगर मैं इस साइन स्क्वायर के स्थान पर इसको लिखता हूं one minus cos square theta, अगर यहां इसको पुट करता हूं माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तो वन तो माइनस का हो गया और ये आपका हो गया प्लस। तो इससे सोल्व करने पे देखो हमारे पास वैल्यू आएगी, u तो पहले से बाहर पड़ा है और इससे सोल्व करने पे आता है two cos square theta minus का वन अपॉन कोस थीटा। अब इसको सोल्व करेंगे तो u two cos square upon cos square, तो कोस ए कट गया, तो ये आपका आ गया टू कोस थीटा, फिर माइनस का वन अपॉन कोस हो गया सेक थीटा, तो ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए बहुत सारे जो आपके दो टॉपिक थे उसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे ले, ले रखे हैं जिसमें सारे कॉन्सेप्ट आपके यहाँ पर मिक्स करेंगे, अच्छे से आप इसको करेंगे तो डेफिनेट है आपको NEET 2021 में बहुत फायदा मिलेगा। और अब मैं इस लेक्चर को यहीं समाप्त करता हूँ। ओके, थैंक यू, जय CLC.